नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। TNC की एडवांस सीरीज में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मेरा नाम अवधेश कुमार है दोस्तों। तो जैसे कि हम TNC की जो एडवांस सीरीज है दोस्तों, उसमें हम फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग पढ़ रहे हैं। आज हम एक कुछ नए सेटअप के साथ आए हैं, आप लोगों को इस सेटअप के द्वारा मैं पढ़ाऊंगा। कई सारे इसके फायदे भी मिलेंगे और मुझे पता है कि आप में से कुछ जो बच्चे हैं वो कहेंगे सर पहले वाला जो मेथड है वही ज़्यादा अच्छा है, बट ये इस मेथड में थोड़ा सा दोस्तों क्या है कि हम ज़्यादा जो सिलेबस है वो पूरा कर सकते हैं। मतलब मैं लंबी लंबी जो क्लासेज हैं वो ले सकता हूँ। जैसे कि जो आपका जो एग्ज़ाम है वो बहुत पास है, तो आगे से मैं कोशिश करूँगा थोड़ी सी कुछ क्लासेज आपकी जल्दी या कुछ ज़्यादा क्लासेज लेने की, ताकि आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो। मुझे पता है कि आप सभी लोगों को लगता है कि जो सिलेबस वो थोड़ा सा पीछे चल रहा है, बट हम उसको कवर करेंगे अच्छी तरह से। कोशिश करेंगे कि आपके एग्ज़ाम से पहले पहले मैं आपको जो ये जो बुक है इसको मैं कंप्लीट करवा दूँ। तो आपको जो भी इस, इससे रिलेटेड जो प्रॉब्लम लगती है वो बता दो, आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो। इसमें कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं तो कुछ फ़ायदा भी है। कुछ फ़ायदा आपका दोस्तों ये है कि एक तो क्लासेज आपकी क्या रहेंगी, कंटिन्यू रहेंगी। जैसे मैं कहीं बाहर भी चला जाता हूँ तो ये सेटअप जो है वो साथ जा सकता है और उससे जो आपकी क्लासेज है वो बन सकती हैं, ठीक है। उसमें आपको ये फ़ायदा रहेगा। और, और भी कई सारे फ़ायदे मिलेंगे। जो इमेजेस जो दिखती हैं उनकी जो क्लैरिटी जो होती है वो बहुत अच्छी दिखाई देती है। बोर्ड के ऊपर क्लैरिटी थोड़ी कम हो जाती है, यहाँ पर जो आप इमेजेस की जो क्लैरिटी देखोगे ना दोस्तों वो बहुत अच्छी देखने को मिलेगी आपको। देखो एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको दिखाता हूँ, अभी हम जब बात कर ही रहे हैं तो इस समय जैसे आपको देखो ये ईसीजी है, बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट अच्छे तरीके से दिखाई दे रही है। मैं आपको बिल्कुल एक एक चीज़ करके इसमें मैं समझा सकता हूँ जो भी मैं आपको समझाना चाहूँगा। जो कि जो बोर्ड पर हम पीछे की तरफ जब ईसीजी, ईसीजी रहती है दोस्तों तो वो समझ में नहीं आती है, वो दिखती भी नहीं है। तो इसमें जो इमेजेस होती हैं वो बहुत क्लियर दिखाई देती हैं एकदम। हम इमेजेस को एकदम देखो, ये, ये इमेज जो है दोस्तों कितनी क्लियर दिखाई दे रही है, एकदम क्लियर इमेजेस दिखाई दे रही हैं। तो ये भी इसका क्या है दोस्तों फ़ायदा है। थोड़ा सा मुझे आराम भी मिल जाता है, इसमें हम बैठ के बना सकते हैं, तो बैठ कर बनाने से भी थोड़ा सा क्या मिलता है, इसमें रेस्ट मिलता है, इसलिए उस वे में ये अच्छी भी है। हो सकता है कि कुछ बच्चों को ये फीलिंग नहीं आती भाई टीचर खड़ा ही अच्छा लगता है मैं तो, तो वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी तक हमने एडवांस सीरीज के अंदर हमारी ये नाइन्टी फर्स्ट क्लास है फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग की दोस्तों, ये हमारी ट्वेल्थ क्लास है फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग की। अभी तक हमने कौन कौन से सब्जेक्ट एडवांस सीरीज के अंदर पढ़ लिए हैं उसकी बात करते हैं। तो दोस्तों अभी तक मैंने आपको ओबीजी सब्जेक्ट पढ़ा दिया है, एंडोक्राइन पढ़ा दिया है, नर्वस पढ़ा दिया है, musculoskeletal, eye, ear, GI tract और जो रीनल जो सिस्टम है दोस्तों वो भी मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हमने बात की है इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम की और न्यूट्रिशन की। तो ये सारे जो सब्जेक्ट है दोस्तों ये अभी तक हमने क्या कर लिए हैं, कवर कर लिए हैं। अब बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए हम आज की जो हमारी क्लास है दोस्तों वो स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। तो हमारा जो पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों वो क्या है, ये इमेज गलती से बनी है। A nurse in the ambulatory, a nurse in the ambulatory pre operative unit identifies that a client is more anxious than most client. ठीक है दोस्तों, एक नर्स है मान लो, वो प्री ऑपरेटिव यूनिट में काम करती है। प्री ऑपरेटिव यूनिट का मतलब क्या होगा कि वो सभी पेशेंट जो ओटी के अंदर भेजे जाएंगे तो उससे पहले की जो यूनिट होगी, जैसे सर्जरी जो यूनिट होती है, सर्जरी बोर्ड होते हैं, ठीक है, पेशेंट वहाँ से जाते हैं फिर वापस आते हैं। तो वो क्या देखती है नर्स, नर्स एक चीज़ देखती है दोस्तों कि यहाँ पर जो एक जो क्लाइंट है ना, एक जो पेशेंट है, देखो एक क्लाइंट मतलब एक patient is more anxious than most client, मतलब और जितने भी जो क्लाइंट है उनकी तुलना में वो जो क्लाइंट है दोस्तों वो ज़्यादा क्या दिखाई दे रहा है, चिंतित दिखाई दे रहा है। तो what is the nurse best intervention, तो ऐसी कंडीशन के अंदर जो नर्स है दोस्तों उसको क्या करना चाहिए। तो देखो अब आपको मैं बताना चाहता हूँ कि इस, ये जो क्वेश्चन है दोस्तों इसका क्या कंसेप्ट है, कुछ बच्चे क्या कंसेप्ट ले रहे होंगे और क्या इसका एक्चुअली में कंसेप्ट रहेगा। दोस्तों आपको लग रहा होगा कि सर सर्जरी से पहले तो सर्जरी की टेंशन होगी, लेकिन हमें, हम as a nurse, being a nurse, it is our responsibility to know और to identify the concern of the patient, कि मतलब जो पेशेंट है दोस्तों किस कारण से चिंतित है ना, ये जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। जब तक आपको ये नहीं पता कि भाई क्या क्या चिंतित है, क्या रीजन है, हो सकता है उसकी फैमिली में कोई प्रॉब्लम हो, हो सकता है कि उसको नर्स का डर लगता हो, हो सकता है उसको डॉक्टर का पता लग गया हो कि भाई डॉक्टर ये वाला जो डॉक्टर है ना इसने अभी तक पचास सर्जरी की है और चालीस लोगों को मार दिया है, ठीक है। तो हो सकता है कि उसका क्या कंसर्न है, जब तक हम पता नहीं लगाएंगे ना दोस्तों, जब तक हमें आगे कुछ नहीं पता होगा। हमें ये जानना बहुत जरूरी है कि वो जो क्लाइंट है वो एनेक्सियस है तो क्यों है, चिंतित है तो क्यों है। तो अब इसके ऑप्शंस पढ़ते हैं। पहला जो ऑप्शन है दोस्तों क्या दे रखा है, attempt to identify the client concern, कि नर्स है वो कोशिश करेगी भाई क्लाइंट जो है वो चिंतित है तो क्यों है, क्या कारण है। तो ये अभी तक हमारा अभी राइट आंसर दिख रहा है मुझे, क्योंकि इसी के अंदर जो मैंने कहा था आपको कारण जानना जरूरी है वही दिखा रखा है। सेकंड जो ऑप्शन है दोस्तों उसमें क्या दे रखा है कि reassure the client that the surgery is routine. भाई आप क्लाइंट को ये बोलोगे कि सर्जरी क्या है, रूटीन है। देखो इसके दो रीजन है गलत होने के। पहली बात तो दोस्तों कि आपको ये पता ही नहीं है कि जो क्लाइंट भाई सर्जरी के कारण है चिंतित है, एनेक्सियस है या और कोई कारण से है। अब आपने खुद ने इसमें लगा लिया भाई सर्जरी रूटीन है, ठीक है, तो ये चीज़ क्या हो गई, गलत हो गई। हो सकता है कि जो क्लाइंट है उसको और कोई भी प्रॉब्लम हो, जो कि जब भी जो एग्जांपल मैंने आपको अभी दिए हैं उनमें से कोई भी कारण हो सकता है कि क्लाइंट चिंतित होने का, लेकिन आपने तो सीधा सीधा लगा लिया तो ये भी गलत है। दूसरा दोस्तों, अगर आप उसको सही भी मानते हो तो surgery is routine for nurses, surgery is routine for doctors, surgery is routine for health workers, not for patient. Patient तो ऐसे है नहीं कि भाई आज गोल ब्लैडर की सर्जरी करवा ली, आज अपेंडिक्स निकलवा लिया, ठीक है, फिर रीनल स्टोन की करवा ली सर्जरी, तो डेली तो सर्जरी करवाएगा नहीं। तो ये रूटीन हमारे लिए है नहीं कि पेशेंट के लिए है। तो ये ऑप्शन हर एंगल से क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा, तो ये गलत ऑप्शन हो जाएगा। थर्ड जो ऑप्शन हो क्या देखा दोस्तों, report the client anxiety to the health care provider. ये बात सही है कि आप हेल्थ केयर प्रोवाइडर को जो क्लाइंट की जो एंजाइटी है ना दोस्तों वो जाकर कहोगे, लेकिन आप कहोगे क्या जाके डॉक्टर को, डॉक्टर को आप कहोगे, डॉक्टर आपसे पूछेगा कि भाई क्या है एंजाइटी का कारण, तो आप क्या कहोगे, वो पूछेगा क्या हो गया, वो आपको सर जो क्लाइंट है ना वो एनेक्सियस से चिंतित दिखाई दे रहा है, क्लाइंट जो है वो टेंशन के अंदर है। चलो वो कहेगा सही बात है, ये तो क्या क्यों है सर, वो तो नहीं पूछा। अरे भाई अजीब आदमी हो तुम, ये बता दिया कि चिंतित है, ये नहीं पूछा। तो कारण जानना जरूरी है। जब भी आप हेल्थ केयर प्रोवाइडर के पास जाओगे ना तो हेल्थ केयर जो प्रोवाइडर है दोस्तों उसके पास आप रीजन लेके जाओगे कि सर ये क्लाइंट है, इसकी ये चिंता है, ठीक है। तो बिना चिंता के तो हम कोई भी कारण काम नहीं कर सकते ना, तो इसलिए ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा। फोर्थ जो ऑप्शन देखा, provide privacy by pulling the curtain around the client. देखो ये चीज है ना, ये चीज गलत है यहाँ पे। गलत क्यों है दोस्तों मैं बताता हूँ। देखो क्लाइंट है आपका, पेशेंट है, ठीक है, आपने जो पेशेंट है दोस्तों उसके चारों तरफ क्या लगा दिया, कर्टन लगा दिया। पेशेंट के चारों तरफ आपने लगा दिया कर्टन, पर्दा लगा दिया। दोस्तों ऐसी क्लाइंट जो पहले से एनेक्सियस है और आप उसको जब अकेला करोगे तो वो सभी क्लाइंटों से खुद को अलग पाएगा। वो सोचेगा कि यार ये मेरे को अलग क्यों कर रहे हैं, क्या कारण है, पर्दा लगा कर क्या करेंगे, क्या बात कर रहे हैं ये। तो इससे क्लाइंट की जो एंजाइटी है ना दोस्तों और ज़्यादा बढ़ेगी। और दूसरी बात, इसमें सिर्फ प्राइवेसी का बात की है उसने, इसने ये बात नहीं कि भाई प्राइवेसी करने के बाद नर्स मेरे से बात भी करेगी। इसने कहा कि बस भाई कर्टन लगा दो क्लाइंट को, अलग कर दो। भाई क्लाइंट को अलग करने से ही उसकी जो एंजाइटी वो दूर कैसे होगी? क्या कोई ऐसा रैशनल है, क्या कोई आप ऐसा रीजन बता पाओगे कि भाई इसके कारण क्लाइंट की एंजाइटी दूर हो जाएगी? तो फिर तो सभी क्लाइंटों को अलग अलग पर्दा लगा कर ही रखेंगे हम, ठीक है। हम बिना मतलब पर्दे के कारण ही अगर एंजाइटी दूर हो जाए तो दोस्तों, तो वो तो वो बात हो गई ना, जैसे एक कबूतर होता है, ठीक है, और उसको बिल्ली दिखाई देती है तो आंखें बंद कर लेता है, तो वो सोचता है कि बिल्ली नहीं दिख रही मुझे, तो वो फिर बिल्ली उसको खा जाती है। तो वही बात हो गई, भाई क्लाइंट है वो डरा हुआ है, उसके चारों तरफ आप पर्दा कर दो, तो क्लाइंट ऐसे सोचेगा मैं वहाँ नहीं हूँ, तो ऐसा तो कभी होगा नहीं, ये कंसेप्ट बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। इसलिए ये ऑप्शन भी बिल्कुल क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा। तो राइट जो आंसर होगा इस क्वेश्चन का वो क्या हो जाएगा, attempt to identify the client concern. मतलब आपको ये जानना जरूरी है कि जो क्लाइंट है वो चिंतित है तो क्यों है, क्या है उसका रीजन है, ठीक है, ये इसका कारण होगा। अब हम एक बार इसका वो लिख लेते हैं कि इसको लिख लेते हैं एक बार, तो लिख लीजिए कि सर्जरी से पहले, सर्जरी से पहले, सर्जरी से पहले अगर क्लाइंट, अगर क्लाइंट मतलब अगर पेशेंट, अगर पेशेंट एनेक्सियस दिखाई देता है, एनेक्सियस दिखाई देता है, दिखाई देता है, तो नर्स की, तो नर्स की यह रेस्पॉन्सिबिलिटी है, तो नर्स की यह रेस्पॉन्सिबिलिटी है, है कि वह, नर्स की यह रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वह एंजाइटी का, एंजाइटी का कारण जानने की कोशिश करे, एंजाइटी का का कारण कारण जानने की कोशिश करें, जानने की कोशिश करें, एंजाइटी का कारण जानने की कोशिश करें। आप चाहो तो इसके ब्रैकेट में जो चीज़ लिखी हुई है ना उसको उसको भी आप ब्रैकेट में लिख सकते हो। जो चीज़ लिखी हुई थी ना टू आइडेंटिफाई द कंसर्न, ये चीज़ भी लिख सकते हो आप इसमें, ठीक है। Attempt to identify the client concern, तो इसमें ये भी लिख लो, attempt attempt to identify attempt to identify the client concern, attempt to identify the client concern, ठीक है। ये हमारा आज का पहला क्वेश्चन हो गया। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों हमारे सामने है आपकी स्क्रीन पे, सब सभी को दिख रहा होगा। क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि एक client who was admitted to the hospital, एक क्लाइंट दोस्तों जो कि हॉस्पिटल में क्या हुआ था, एडमिट हुआ था। एक client who is admitted to the hospital with metastatic cancer, एक क्लाइंट है दोस्तों जो कि हॉस्पिटल में एडमिट हुआ है, किसका, उसकी डायग्नोसिस क्या है, मेटास्टेटिक कैंसर है, ठीक है। कैंसर जो है एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन में फैल गया है। Has a temperature of 100.4 degree Fahrenheit, उसका जो टेम्परेचर है दोस्तों कितना है, 100.4 डिग्री फारेनहाइट है। साथ में उसको क्या है दोस्तों, डिस्टेंडेड एब्डोमन है, और एब्डोमन क्या है दोस्तों, उसको पेन है। The client ask the nurse do you think that I am going to have surgery, how should the nurse respond, ठीक है। कि वो जो क्लाइंट है ना दोस्तों, नर्स को ये पूछता है कि क्या तुम्हें ये लगता है कि मेरी सर्जरी होने वाली है, तो नर्स को क्या रेस्पॉन्ड करना चाहिए। अब देखो पहली चीज तो दोस्तों आप दिमाग में ये मत बैठाओ कि जो क्लाइंट है ना उसको ये सब हो रखा है तो पहले से सर्जरी की बात हो रही है। यहाँ पे सर्जरी, यहाँ पर पहले से क्लाइंट की सर्जरी की कोई भी बात नहीं हो रखी, मतलब कि जो सर्जरी की बात जो किसी के दिमाग में आई है ना पहली बार तो क्लाइंट की आई है। यहाँ पर सिर्फ इतना दे रखा था भाई क्लाइंट को मेटास्टेटिक कैंसर है, ठीक है, उसको फीवर हो गया है, उसको डिस्टेंडेड एब्डोमेन और एब्डोमिनल पेन है। अब क्लाइंट को खुद को क्या लग रहा है कि भाई इतनी सीवियर सिम्टम आ गए मेरे में कि मेरे मेरी क्या होगी, सर्जरी होगी। तो वो नर्स को पूछ रहा है कि मेरी सर्जरी होगी। अब इसका रीजन जानने, पिछले क्वेश्चन की तरह ही ये क्वेश्चन भी है दोस्तों, हमें ये जानना जरूरी है कि भाई क्लाइंट के दिमाग में जो ये सर्जरी वाली बात आई ना, ये कहाँ से आ गई, कहाँ से क्लाइंट को दिमाग में ये लगने लग गया कि भाई मेरी सर्जरी होगी, जबकि हम तो हमने ऐसा कोई शेड्यूल नहीं था, ऐसी कोई बात नहीं थी, लेकिन क्लाइंट के दिमाग में एकदम से आ गई सर्जरी वाली बात। तो पहला हमारा कारण जानना ये जरूरी है कि भाई ये सर्जरी की जो बात है ना वो क्लाइंट के दिमाग में आई कहाँ से। तो हम कैसे जानेंगे, हम क्लाइंट से इस बारे में बात करेंगे, हम करेंगे भाई तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है, तुम सर्जरी के बारे में चिंतित दिखाई दे रहे हो, लग रहा है तुम्हें सर्जरी से क्या तो डर लगता होगा, या तुम्हें लगता होगा भाई सर्जरी बढ़िया ऑप्शन है, ठीक है, अच्छा ऑप्शन है, सर्जरी से लोग ठीक हो जाते हैं, या तुम्हें ऐसा लगता होगा बस कहीं मेरी सर्जरी नहीं कर दें, ठीक है, क्या तो ज़्यादा चिंतित होगा, या उसको ऐसा लग रहा होगा मेरी सर्जरी करनी चाहिए, उस उस टेंशन में है वो। तो दोस्तों नर्स को इस क्वेश्चन के अंदर भी ये जानना बहुत जरूरी है कि भाई सर्जरी है तो क्यों है, क्या कारण है। पहला ऑप्शन इसमें भी दे रखा है सेम कि you seem concerned about having surgery, कि आप सर्जरी के लिए क्या लग रहे हो दोस्तों, चिंतित लग रहे हो, कंसर्न लग रहे हो, उसका रीजन जानने की कोशिश कर रहे हो। तो ये अभी तक क्या है दोस्तों, हमारा राइट आंसर है। हमें यही जानना है कि भाई जो क्लाइंट है वो चिंतित है तो क्यों है, क्यों रीजन है उसके ऐसा करने के। सेकंड जो ऑप्शन है वो दोस्तों क्या कर रहा है कि some people with your problem do have surgery. अब हमें नहीं पता ना भाई, सर्जरी की जब बात ही नहीं थी, हम वहां पर बात कर रहे हैं भाई तुम्हारे जैसे कुछ लोग हैं जो सम जो तुम्हारे जैसी प्रॉब्लम थी उसकी सर्जरी। हमें तो ये जानना है भाई क्लाइंट ने सर्जरी के लिए कहा क्यों, क्या कारण था सर्जरी का जानना, जबकि यहाँ पर हम खुद प्रमोट कर रहे हैं क्लाइंट को ये बताने के लिए भाई सर्जरी होनी चाहिए, आपकी जैसी प्रॉब्लम होती है उनकी सर्जरी होती है, जबकि हमें नहीं पता कि भाई इस क्लाइंट की सर्जरी होगी या नहीं होगी। अगर हमने ये सेंटेंस बोल दिया मान लो हॉस्पिटल में किसी क्लाइंट को कि भाई कि तुम्हारे जैसे प्रॉब्लम वाले कई क्लाइंट की सर्जरी होती है, तो जैसे ही डॉक्टर आएगा राउंड के ऊपर वो डॉक्टर को परेशान करेगा, भाई मेरे जैसे कई सारे पेशेंटों की सर्जरी होती है, मेरी सर्जरी क्यों नहीं कर रहे आप। तो हम ऐसा आंसर नहीं दे सकते जब तक हमें रीजन का पता नहीं हो, इसलिए ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा। थर्ड जो ऑप्शन वो क्या कर रहा है, I will find out for you, your record will show if surgery schedule. तो मैं ढूंढने की कोशिश करूंगी, सर्जरी की कोई बात नहीं थी लेकिन नर्स कह रही है मैं ढूंढने की कोशिश करूंगी, मैं शेड्यूल को देखूंगी, ठीक है, जो शेड्यूल है दोस्तों उसके अंदर मैं ये देखूंगी कि कहीं उस शेड्यूल के अंदर तुम्हारी सर्जरी तो नहीं डाल रखी, मतलब ओटी का शेड्यूल आता है ना भाई इस पेशेंट की कितनी तारीख को सर्जरी है, तो वो मैं शेड्यूल देखूंगी, तो वो भी क्या हो गया, गलत हो गया, जबकि क्योंकि सर्जरी कोई बात नहीं तो उसको शेड्यूल में मिलेगा कहाँ से, तो ये भी गलत है। फोर्थ जो ऑप्शन वो क्या करे, I don't know about any surgery, मुझे नहीं पता किसी सर्जरी के बारे में, you will have to ask your health care provider. ध्यान रखना NCLEX में यही क्वेश्चन नहीं, कोई भी ऐसा क्वेश्चन जिसमें नर्स जो है अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी से भागती हुई दिखाई दे, आपको ये लगे कि भाई नर्स जो है वो सब थोप रही है अपने से हटाकर डॉक्टर के ऊपर या और किसी के ऊपर, तो वो आंसर लगभग लगभग 99.9% गलत मिलेगा आपको। आप और भी आपने अभी तक दोस्तों मोस्टली के अंदर क्वेश्चन किए हैं, कई सारे अपने क्वेश्चन देखे भी होंगे, और आपको सब क्वेश्चनों में ऐसा ही देखने को मिलेगा जहां भी नर्स ने ये करेगी कि मुझे नहीं पता किसी सर्जरी के बारे में जाके डॉक्टर से बात करो, तो वो अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी से भाग रही है, वो जो क्लाइंट है दोस्तों उसके क्वेश्चन का आंसर नहीं देना चाह रही, और वो चीज़ किसके ऊपर थोप रही है, वो डॉक्टर के ऊपर थोप रही है, हेल्थ केयर प्रोवाइडर के ऊपर थोप रही है। तो ऐसे ऑप्शन बिल्कुल हमेशा गलत रहेंगे, तो यहाँ पर ये ऑप्शन भी गलत है। तो राइट जो आंसर होगा दोस्तों, you seem concern about having surgery, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा कि आप सर्जरी के लिए क्या लग रहे हो दोस्तों, कंसर्न लग रहे हो, ये इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
सॉरी मतलब इस क्वेश्चन को वो देख लेते हैं, एक्सप्लेनेशन लिखा देता हूँ मैं आपको जो भी लिखा हुआ है। तो लिखो, लिखो कि लिखो मेटास्टेटिक, मेटास्टेटिक कैंसर का कोई क्लाइंट, कैंसर का कोई क्लाइंट, कोई क्लाइंट अगर नर्स को यह कहता है, अगर नर्स को यह कहता है, कहता है कि क्या मेरी, कि क्या मेरी सर्जरी होने वाली है, सर्जरी होने वाली है, तो नर्स को कहना चाहिए, तो नर्स को कहना चाहिए कि, तो नर्स को कहना चाहिए कि, कि you seem, you seem concerned, you seem concerned about, about having surgery, about having surgery. इसको इन्वर्टेड को हम बंद कर लो कि ऐसे कैसे सेंटेंस दे रखा है और ऐसे कैसे मैंने आपको लिखाया है, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों हमारे सामने क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये तो, और बिल्कुल सिंपल है कि what principle must a nurse consider, ठीक है। ऐसा कौन सा प्रिंसिपल है दोस्तों जो नर्स क्या करेगी, कंसीडर करेगी। What principle must a nurse consider when caring for a client with a close wound drainage system. कोई वुंड ड्रेनेज सिस्टम है दोस्तों, मतलब कि हम ट्यूब लगाकर जो भी ड्रेनेज जो वुंड से होता है उसको बाहर निकालते हैं तो वो वुंड ड्रेनेज सिस्टम कहलाता है। मैं एक क्लास में आपको सारे जो सिस्टम है दोस्तों वो करवा दूँगा आपको, है ना, जैक्सन प्रेटर, कैसे कई सारे ड्रेनेज सिस्टम आते हैं वो सारे मैं करवा दूँगा। तब इसमें दे रखा कि वो सिस्टम काम किसके ऊपर करता है। तो दोस्तों जैसे मान लो कोई भी पेशेंट है, ठीक है, कोई भी पेशेंट है दोस्तों, यहाँ पर मान लो वो लेटा हुआ है और उसका हमने वुंड ड्रेनेज सिस्टम लगा रखा है कि ये यहाँ पर ये ड्रेन इसमें से बाहर आएगा। अब दोस्तों ये ड्रेन जो बाहर आता है उसका रीजन क्या होता है, उसका रीजन ग्रेविटी नहीं होता है, उसका रीजन ये होता है कि एक्चुअली में इस, इस ड्रेनेज सिस्टम के अंदर हम इस ड्रेनेज सिस्टम के अंदर क्या बनाते हैं, नेगेटिव प्रेशर बनाते हैं। इस ड्रेनेज सिस्टम के अंदर हम क्या बनाते हैं, नेगेटिव प्रेशर बनाते हैं।
तो इस कारण क्या होता है कि भाई हायर प्रेशर से और लोअर प्रेशर की तरफ क्या करता है दोस्तों, जो ड्रेनेज है वो क्या करता है, मूव करेगा। यहाँ पर प्रेशर ज्यादा होगा और यहाँ पर प्रेशर क्या होगा दोस्तों, कम होगा। तो चलिए जो भी ड्रेनेज है दोस्तों वो कहाँ मूव करता है, हाई प्रेशर से और लोअर प्रेशर की तरफ क्या करता है, मूव करता है। इस क्वेश्चन में भी सेम यही कह रहा है ये, बस हमें ये ढूंढना है कि ये ऑप्शन में कौन से में है। तो पहला जो ऑप्शन वो क्या कह रहा है कि gravity causes fluids to flow down a pressure gradient, भाई ग्रेविटी के कारण आ रहा है। तो मैंने आपको अभी बताया कि ग्रेविटी के कारण ऐसा नहीं होता है, कि ग्रेविटी के कारण ही होता तो फिर दोस्तों नेगेटिव प्रेशर बनाने की जरूरत क्या थी, तो इतना प्रेशर नहीं बन पाता कि भाई ग्रेविटी के कारण जो है ड्रेनेज है वो आएगा, इसलिए ये ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों आपका गलत हो जाएगा। सेकंड जो ऑप्शन वो क्या कह रहा है दोस्तों, fluid flow rate is determined by the diameter of the lumen, ठीक है भाई कि डायमीटर का जो ल्यूमन है ना दोस्तों वो जितना ज्यादा होगा उस हिसाब से फ्लो रेट होगा, कम होगा तो कम होगा, ज्यादा होगा तो ज्यादा होगा। बात तो सही है, लेकिन इस बात का यहाँ पर लेना देना क्या है। जैसे मैं आपको पूछूं कि भाई भारत का प्रधानमंत्री कौन है, और आप मुझे ये कहो कि भारत की जो राष्ट्रपति है वो द्रौपदी मुर्मू है, ठीक है, तो आप बात तो आपने बिल्कुल सही की है कि भाई भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है, लेकिन मैंने तो पूछा तो क्या है, भारत का प्रधानमंत्री है ना, उसने बात तो सही की है कि भाई फ्लो रेट जो होती है ना, वो जो ट्यूब होती है उसका जो ल्यूमन होता है, जो डायमीटर जो होता है ना ट्यूब का, उसके ऊपर डिपेंड करता है, बात सही है। लेकिन जो क्वेश्चन है दोस्तों उसमें पूछ रहा है कि वुंड ड्रेनेज सिस्टम का जो है ना वो क्या प्रिंसिपल है, तो इस प्रिंसिपल को तो ये नहीं बता रहा ना ये ऑप्शन, तो ये बिल्कुल क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन गलत हो जाएगा। थर्ड जो ऑप्शन वो क्या दे रखा है कि siphoning causes fluids to flow from one level to lower level. Siphoning का मतलब यहाँ पर ट्यूबिंग से, मतलब जो ट्यूबिंग है ना उसके कारण क्या होता है दोस्तों, फ्लो जो है वो एक, एक लेवल से और लोअर लेवल तक जाता है। तो ट्यूबिंग के कारण तो ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है, बट ट्यूबिंग के कारण आप सीधे ऐसा कह दो कि एक लेवल से लोअर लेवल के ऊपर, लोअर से हाई भी हो सकता है कहीं कुछ केसेस के अंदर। तो ट्यूबिंग का तो कोई लेना देना नहीं है ना, मेन तो लेना किसका है, प्रेशर का लेना देना है, ठीक है। मेन, मेन किसका है दोस्तों, प्रेशर का कारण है, तो प्रेशर तो इसमें दे ही नहीं रखा, तो ये भी क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा। तो सिफोनिंग का मतलब यहाँ पर ट्यूबिंग से है, ठीक है, सिफोनिंग का मतलब यहाँ पर किस चीज से, ट्यूबिंग से है। लास्ट जो ऑप्शन है दोस्तों वही हमारा आंसर होगा, जब तीन नहीं है तो ऐसा तो है नहीं कि पांच आएगा कोई। तो fluids flow from an area of high pressure to one of lower pressure, जो फ्लूइड जो होता है ना वो किससे, हायर प्रेशर से और लोअर प्रेशर की तरफ क्या करता है दोस्तों, मूव करता है, ठीक है। अब इसको लिख लो, तो लिखो, इसमें लिख लो, अच्छा लिखो क्लोज वुंड ड्रेनेज सिस्टम का, close wound drainage, close wound drainage system, system higher pressure से, हायर प्रेशर से, हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर, हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ, की तरफ फ्लूइड के, हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ फ्लूइड के फ्लो होने के, फ्लो होने के प्रिंसिपल पर काम करता है, प्रिंसिपल पर, पर काम करता है, काम करता, सिंपल सा लिखा दिया, एक लाइन में हमने लिख लिया। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन है। अब हमारा मेन फंडामेंटल यहाँ से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों। अभी तक मुझे पता है कि बहुत सारे क्वेश्चंस जो ऐसे आ रहे थे जो आपको बोरिंग लग रहे होंगे और आप दुखी हो गए होंगे कि सर ये क्या, क्या क्वेश्चन है, फंडामेंटल तो आ ही नहीं रही, कहीं साइकेट्रिक लग रहा है, कहीं पर कुछ लग रहा है, कई बार मैनेजमेंट दिखाई दे रहा है, ठीक है, हमें तो कहीं फंडामेंटल दिखाई नहीं दी। फिर भी मैंने कई बार अब कोशिश की थी पूरी पूरी इंटरेस्टिंग बनाने की, जहाँ पर मेडिसिन आई थी, हमने कई सारी मेडिकेशंस मैंने आपको पूरी डिटेल में पढ़ाई है, हमने N S A I D detail में पढ़ी, हमने ओपियोइड ड्रग डिटेल में पढ़ी, मैंने एंटीबायोटिक में भी दो कैटेगरी आपको पूरी डिटेल में पढ़ाई है, ठीक है। फंडामेंटल नेक्स्ट फार्माकोलॉजी हो गई आपके साथ साथ। अब यहाँ से मतलब ये वाला जो क्वेश्चन जहाँ से स्टार्ट हो रहा है ना, इस क्वेश्चन से आप ये समझ जाओ कि अब आपकी मेन फंडामेंटल स्टार्ट हो चुकी है। मेन फंडामेंटल जब आप सोंडर्स पढ़ते हो तो ना NCLEX की बुक, तो उसके अंदर पहली जो यूनिट आती है ना वो यही आती है फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग में, फाउंडेशन ऑफ नर्सिंग के नाम से यूनिट है उसमें, और उसमें पहली जो यूनिट आती है ना दोस्तों वो यही आती है। क्या आती है उसमें? उसमें यही लिखा हुआ रहता है फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस या एंड इम्बैलेंस, वो वाली यूनिट है। और यहीं से हमारे क्वेश्चन क्या होंगे दोस्तों, स्टार्ट होंगे। तो अब हमें बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना होगा, बहुत प्रॉपर वे में पढ़ना होगा, चीज़ों को एकदम हमें तरीके से देखना होगा, क्योंकि यहाँ से है ना अब आप मत स्किप करना, कोई भी क्वेश्चन को स्किप मत करना और कोई भी क्लास भी स्किप मत करना। अब हमारी जो क्लासेज जो होंगी ना वो सच में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली हैं, ये ध्यान रखना आप। अब मिस करोगे तो आप खुद दुख पाओगे, फिर मुझे मत कहना कि सर आपने हमें बताया नहीं, ये गलती कर दी, वो गलती कर दी, तो ये काम मत करना, उसका ध्यान रखना। चलो अब हम शुरुआत करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। हमारे सामने क्वेश्चन है, अब आप खुद भी आंसर देना, मैं ऑप्शन बताया करूंगा, फिर आप कोशिश किया करो आंसर देने की, ठीक है। जो भी क्लास प्रीमियर होती है तो इस प्रीमियर में भी आप आंसर दिया करो, ठीक है। मैं कई बार तो देखता रहता हूँ आपके जो कमेंट्स हैं वो आप क्या लिख रहे हो, तो उसमें मुझे जो बच्चे हैं वो क्वेश्चंस के कमेंट जो आंसर है ना वो कम देते हैं, बट आप कोशिश किया करो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करने की, ठीक है। वो आपके फायदे फायदे के लिए ही है, क्योंकि आप जब कमेंट करते हो तो आपके दिमाग में बैठ जाता है वो चीज़ कि हाँ मैंने वहाँ पर उस टाइम ये ऐसा ही क्वेश्चन आया था और मैंने यूट्यूब पे सर की क्लास में मैंने ये डाला था, तो उससे वो चीज़ें क्या होती हैं लॉन्ग टर्म मेमोरी में चली जाती हैं आपकी, ठीक है, आपको फ़ायदा मिलता है उससे। और तो हमारा तो कोई लाइव में तो कमेंट का कोई फ़ायदा भी नहीं होता, आपको मैं सच बताऊँ तो, कि बाकी के जो कमेंट है वीडियो में वो तो दिखाई देते हैं बाद में, बट लाइव वाले दिखाई नहीं देते हैं, तो वो सिर्फ आपके फ़ायदे के लिए, तो आप कमेंट किया करो उसमें। देखो अब ऑप्शन, अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। एक client had extensive prolonged surgery, जो क्लाइंट है ना दोस्तों उसकी क्या हुई है, एक्सटेंसिव मतलब एक बड़ी सर्जरी है कोई प्रो और ज़्यादा समय भी लगा है, प्रोलोंग्ड सर्जरी भी है, ठीक है। Which electrolyte level should the nurse monitor most closely, तो नर्स को दोस्तों कौन सा इलेक्ट्रोलाइट का जो लेवल है ना दोस्तों वो क्या करना चाहिए, मॉनिटर करना चाहिए। कौन सा इलेक्ट्रोलाइट का लेवल क्या करना चाहिए, नर्स को मॉनिटर करना चाहिए। तो देखते हैं, यहाँ से फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस स्टार्ट हो गया, तो हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों फ्लूइड की, बॉडी फ्लूइड की बात करते हैं हम। सबसे पहले हम बात करते हैं ह्यूमन बॉडी की।
ठीक है, हम ह्यूमन बॉडी की बात करते हैं दोस्तों, human body, human body, human body की। ह्यूमन बॉडी में सर ये आपके अवधेश सर हैं, और अवधेश सर का जो वेट है ना दोस्तों वो है सेवेंटी के जी, ठीक है। एक मेल एडल्ट का जो वेट होता है दोस्तों वो कितना होता है, लगभग सेवेंटी के जी होता है। तो ये मैं हूँ, मेरा वेट कितना है दोस्तों, सेवेंटी के जी है। अब मैं मेरे पूरे शरीर को खोलूंगा, पूरे शरीर में हम बात करेंगे कि भाई कितना क्या क्या होता है, ठीक है। साथ में मैं बच्चों की बात भी करूंगा और मेरे दादा परदादा हैं उनकी भी बात करूंगा। ह्यूमन बॉडी की अगर हम बात करें ना दोस्तों तो हम दो भागों में बांटेंगे, एक बांटेंगे वाटर और दूसरा बांटेंगे हम सॉलिड, ठीक है। एक, एक हमने वाटर में बांटा, दूसरा हमने क्या देखा, सॉलिड, कि भाई वाटर कितना होता है और सॉलिड कितना होता है। तो एडल्ट के अंदर जो वाटर जो होता है ना दोस्तों वो अबाउट होता है कितना आपका सिक्सटी परसेंट। एडल्ट के अंदर जो वाटर होता है वो कितना होता है दोस्तों, सिक्सटी परसेंट वाटर होता है। तो सॉलिड की कितना हुआ, तो सॉलिड हो गया आपका चालीस परसेंट। कई बार इस सॉलिड ने लिखकर इसको लीन बॉडी वेट लिख देते हैं, ठीक है, लीन बॉडी वेट मतलब वाटर हटाकर जो वेट हो गया वो क्या कहलाएगा आपका, लीन बॉडी वेट हो गया, ये लीन बॉडी वेट हो गया। अब आप देखो, अब आपसे मैं ये पूछूं कि भाई वाटर कितना है, कितना केजी है, तो आप मुझे बता पाओगे नहीं बता पाओगे? सॉलिड है कितना केजी है बता पाओगे नहीं बता पाओगे? भाई बिल्कुल सिंपल है, सिंपल सी बात है दोस्तों कि भाई वाटर जो है वो सिक्सटी परसेंट है, किसी भी पर्सन का वेट जो है वो सेवेंटी केजी था, वाटर उसमें से है सिक्सटी परसेंट, तो seventy into sixty upon hundred कर दो, दो जीरो से दो जीरो हटा दो तो बयालीस। तो मतलब कि वाटर जो है ना वो अबाउट कितना वेट बनाता है दोस्तों, बयालीस केजी जो वेट है जो हमारी बॉडी का बनता है वो किसके द्वारा बनता है, वाटर के द्वारा बनता है। चालीस परसेंट भी निकाल लो भाई, तो सेवेंटी केजी का चालीस परसेंट निकाल लो तो फोर्टी अपॉन हंड्रेड, तो दो जीरो से दो जीरो कट और सेवन फोर ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट के जी जो वेट बनता है ना दोस्तों हमारी बॉडी का, वो किसके द्वारा बनता है, हमारा सॉलिड वेट बनता है, ठीक है। उसमें चाहे कार्बोहाइड्रेट हो, प्रोटीन हो, फैट हो, इन सब के द्वारा हमारा क्या बनेगा, वेट बनेगा। तो 42 केजी वेट हो गया हमारा वाटर और 28 केजी हो गया हमारा सॉलिड। पहला क्वेश्चन यहीं से आता है, डायरेक्टली पूछ सकते हैं कितना परसेंट वाटर होता है। अब इस वाटर में थोड़ी सी एक चीज देखना आप दोस्तों, ठीक है, इस वाटर में आपको मैं एक चीज बताना चाहूंगा। क्वेश्चन आ जाता है कि भाई ओल्ड एज में कितना होता है, उसमें कितना होता है, तो ये थोड़ा सा आप यहाँ पर लिख लो नोट लगा के, नोट लगा के लिखो कि, नोट लगा के लिखो, नोट आपको दिख नहीं रहा होगा शायद साइड में हो गया, मैं थोड़ा सा इधर कर देता हूँ, चलो ये लो नोट, नोट लगा के ये लिख लो दोस्तों कि चाइल्ड के अंदर जो वेट है ना वो ज्यादा हो, सॉरी चाइल्ड के अंदर जो वाटर होता है ना, वाटर वो कितना होता है, एटी परसेंट होता है। और ओल्ड एज के अंदर क्या होता है दोस्तों, और भी कम होता जाता है, तो ओल्ड एज के अंदर होता है लगभग फिफ्टी फाइव परसेंट, ठीक है, ब्रैकेट में लिख लो वाटर।
तो आप एक चीज इस चीज से बता सकते हो कि जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे वाटर का जो कंटेंट है ना दोस्तों वो क्या होता जाता है, कम होता जाता है। जैसे जैसे एज बढ़ेगी वैसे वैसे वाटर कंटेंट हमारी बॉडी के अंदर क्या होता जाता है दोस्तों, कम होता जाता है। हमने देखा चाइल्ड का मतलब यहाँ पर न्यू बोर्न से है, ध्यान रखना, ठीक है। जो मैंने चाइल्ड लिखा है ना, एक्चुअली में ये चाइल्ड है, लेकिन ये एक्चुअली में क्या है दोस्तों, न्यू बोर्न है। ये क्या है, ये न्यू बोर्न है। तो न्यू बोर्न के अंदर 80% क्या होता है, वाटर होता है। एडल्ट के अंदर 60% होता है और ओल्ड एज के अंदर 55%। तो जैसे जैसे एज बढ़ी वाटर का कंटेंट क्या होता गया दोस्तों, कम होता गया। तो इस चीज को भी आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना, तो इससे भी क्वेश्चन बन जाता है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट। अभी तक हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा कि भाई ह्यूमन बॉडी है, उसमें दो पार्टों में बांटा, थोड़ा छोटा छोटा लिख रहा हूं मैं क्योंकि मेन चीज बाद में लिखेंगे, है ना, मेन चीज चाहिए अब हमें। एक हमने बांटा उसको वाटर और दूसरा हमने बांटा दूसरा कौन सा, सॉलिड, ठीक है। अब जो वाटर जो कंटेंट जो पाया जाता है ना दोस्तों, वो कितनी फॉर्म में पाया जाता है, दो फॉर्म में पाया जाता है। एक फ्लूइड एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड और दूसरा होता है दोस्तों कौन सा, इंट्रासेलुलर फ्लूइड। एक एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड और एक क्या होता है दोस्तों, intracellular fluid. Extra cellular fluid और इंट्रासेलुलर फ्लूइड का मतलब एक ऐसा फ्लूइड जो सेल के बाहर पाया जाता है, ठीक है। चलो हमारी बॉडी सेल से बनी हुई होती है तो सेल के बाहर पाया जाने वाला फ्लूइड वो कहीं भी पाया जा सकता है। और इंट्रासेलुलर फ्लूइड मतलब जो सेल के अंदर पाया जाएगा वो क्या कहलाएगा दोस्तों, आपका इंट्रासेलुलर फ्लूइड कहलाएगा। अब देखो इंट्रा कितना कितना होता है, पहला क्वेश्चन तो ये बनता है। तो भाई जो जितना भी वाटर होगा ना, जितना भी वाटर होगा उस वाटर का एक बटा तीन पार्ट, ठीक है, जितना भी वाटर होगा उसका एक बटा तीन भाग क्या होगा, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होगा, और दो बटा तीन भाग क्या होगा दोस्तों, इंट्रासेलुलर फ्लूइड होगा। देखो कैसे समझाता हूं मैं एक बार आपको, है ना। यहां देखो, जैसे मान लो दोस्तों ये पूरा हमारी बॉडी के अंदर क्या है, वाटर है या फ्लूइड है, ठीक है, फ्लूइड भी लिख सकते हो आप, वाटर लिख सकते हो। तो इसको अगर मैं बराबर बराबर तीन भागों में बांट दूं, एक दो और तीन, ये मैंने तीन भागों में इसको बांट दिया बराबर बराबर इक्वली, एक दो तीन हो गया। अब इसमें से तीन पार्ट हो गए, ये, ये पहला पार्ट, ये दूसरा पार्ट और ये तीसरा पार्ट। समझाने के लिए बता रहा हूं आपको कि मैं पार्ट के अकॉर्डिंग आपको मैं रटाना नहीं चाहता कोई भी चीज, है ना, इसलिए समझा रहा हूं। तो इसमें से दोस्तों ये एक जो पार्ट होगा ना, ये वाला पार्ट जो दिख रहा है आपको, ये है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, और बाकी के जो दो पार्ट होंगे वो क्या होंगे दोस्तों, आपके इंट्रासेलुलर फ्लूइड होंगे। देखो अब आपको इससे कई सारे क्वेश्चंस आपको र-, आप जो रटते हो ना वो याद होंगे। देखो मैं करवाता हूँ कैसे।
मैंने क्या कहा भाई, तीन पार्टों में आपने बांट लिया समझ, समझने के लिए भाई तीन पार्ट हैं, एक दो और तीन। उसमें से तीन में से एक पार्ट क्या है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है। देख लो एक बटा तीन, मतलब तीन पार्ट थे, ये एक, ये दो और ये तीन। इन तीन में से एक पार्ट क्या है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। ये भाई एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड ही तो है, ये एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है। और ये क्या है दोस्तों आपका इंट्रा सेलुलर फ्लूइड है। ये क्या है, इंट्रा सेलुलर फ्लूइड है। तो दो पार्ट, तीन पार्टों में से दो पार्ट क्या है, इंट्रासेलुलर फ्लूइड है। देखो हो गया, बिल्कुल क्लियर हो गया ना। अब देखो दूसरी चीज पे आ जाओ। अब हम आते हैं दोस्तों किस पे, अब हम आते हैं इसमें भाई परसेंटेज पे। ये पूछ ले वो कि भाई जो वाटर है ना उसका कितना परसेंट एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है और कितना क्या होता है इंट्रासेलुलर फ्लूइड होता है। तो भाई तीन भाग हैं तो बराबर बराबर तीन तीन भाग, तीन भागों में बांट लो, तो लगभग कितना आ गया, तीन भाग हैं तो सौ परसेंट हो गया ना। परसेंट में अगर देखें तो तीन भाग कितने परसेंट हो गए, सौ परसेंट हो गए। तो लगभग लगभग हर पार्ट तैतीस पॉइंट तीन तीन होगा। तो लेकिन आप तैतीस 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 समझ लो एग्जाम्पल, लगभग कितना हो गया नाइनटी नाइन, लगभग हंड्रेड के बराबर, क्योंकि तैतीस पॉइंट तीन तीन हर में लिखूंगा तो वो थोड़ा सही नहीं लगेगा। तो आप तैतीस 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 मान लो। तो अब अब ये बताओ कि भाई एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड कितना परसेंट हुआ, इसमें देख के बताओ। अगर तीनों पार्ट मान लो तैतीस तैतीस हैं, अगर मैंने तीन पार्ट में बराबर बांटा है तो तीन पार्ट तैतीस तैतीस हैं, तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड कितना परसेंट हुआ भाई? सिंपल सी बात है, ये वाला पार्ट एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है तैतीस परसेंट है। लो जी, तो आपसे पूछे कि भाई टोटल वाटर कंटेंट कितना परसेंट होता है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, तो वाटर कंटेंट का तैतीस परसेंट होता है। वाटर कंटेंट का बोल रहा हूं मैं, पूरी बॉडी का नहीं बोल रहा हूं मैं, मैं क्या बोल रहा हूं, वाटर कंटेंट का। तो वाटर कंटेंट का कितना परसेंट होता है, तैतीस परसेंट होता है। अब आपसे मैं पूछूं कि भाई इंट्रासेलुलर फ्लूइड कितना होता है, तो भाई सिंपल सा दिख रहा है ना आपको, एक डब्बा तैतीस और एक डब्बा तैतीस, दोनों इंट्रासेलुलर फ्लूइड है, तो कितने हो गए दोस्तों, ये छियासठ परसेंट हो गए। तो छियासठ परसेंट लगभग है, मैं फिर बता रहा हूं मैं आपको ना, लगभग छियासठ परसेंट है, वैसे छियासठ पॉइंट छह छह परसेंट होगा, ये तैतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट होगा, तो छियासठ परसेंट हो गया। तो छियासठ परसेंट क्या होता है दोस्तों, इंट्रासेलुलर फ्लूइड होता है। तो जितना फ्लूइड हमारी बॉडी में होता है, जितना वाटर हमारी बॉडी में होता है, उसका तैंतीस परसेंट एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है और उसका छियासठ परसेंट क्या होता है, इंट्रासेलुलर फ्लूइड होता है। दो क्वेश्चन यहां से बने। पहला क्वेश्चन हमारे क्या बना दोस्तों कि भाई एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड कितना पार्ट होता है, भाग में पूछे तो एक बटा तीन भाग होता है और इंट्रासेलुलर फ्लूइड दो बटा तीन भाग होता है। दूसरा क्वेश्चन क्या बना दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन ये बना कि भाई परसेंटेज में पूछे कि परसेंटेज में वाटर का कितना परसेंट होता है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, जो हमारे बॉडी के अंदर पाया जाने वाले जो वाटर है उसका कितना परसेंट एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है, तो क्या कहोगे, तैंतीस परसेंट होता है। इंट्रासेलुलर फ्लूइड पूछेगा तो कितना बताओगे दोस्तों, छियासठ परसेंट बताओगे। कितना बताओगे, छियासठ परसेंट। तीसरा जो क्वेश्चन है ना दोस्तों वो क्या बनेगा, वो वेट पूछ ले। वो क्या पूछ ले आपसे, वेट पूछ ले, भाई वेट कितना होता है। तो अभी हमने पढ़ा, देखो चलो पहले परसेंट बताऊंगा फिर मैं वेट पे आऊंगा। अगर हम तीसरा क्वेश्चन ये बनेगा कि भाई हमारी बॉडी का कितना परसेंट, देखो वाटर हमने देखा साठ परसेंट, वाटर हमने कितना देखा साठ परसेंट हमारी बॉडी के अंदर, साठ परसेंट वाटर एडल्ट के अंदर। लेकिन अब ये पूछ ले हमारी बॉडी का, अभी यहाँ तक तो वाटर का, इसमें तो वाटर का था कि वाटर का कितना परसेंट एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है, तो तैंतीस परसेंट है और इंटरसेलुलर छियासठ परसेंट। लेकिन हमारी बॉडी का पूछ ले कि भाई हमारी जो बॉडी है उसके अंदर साठ परसेंट पानी होता है, उससे साठ परसेंट में से कितना परसेंट एक्स्ट्रा सेलुलर में होगा और कितना परसेंट इंट्रासेलुलर में होगा, तो बस ये भी बताना जरूरी है। तो इसमें ध्यान रखना कि बीस परसेंट जो होता है ना हमारी बॉडी का वो होता है एक्स्ट्रा सेलुलर, और चालीस परसेंट जो होता है ना वो क्या होता है दोस्तों इंट्रासेलुलर। तो साठ हो गया ना, चालीस और बीस साठ, साठ ही परसेंट वाटर होता है, उस साठ परसेंट में से बीस परसेंट क्या हो गया, ठीक है बीस परसेंट दिख गया होगा आपको ना, मैं थोड़ा सा हट गया, अब दिख गया होगा। तो बीस परसेंट क्या हो गया दोस्तों, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड हो गया, और चालीस परसेंट आपका क्या हो गया, आपका इंट्रासेलुलर फ्लूइड हो गया। अब लास्ट क्वेश्चन और सुनो, ठीक है, मैं तरीके से पढ़ा रहा हूँ आपको, तो आप समझ में थोड़ा सा टाइम ले रहा हूँ इसमें, तो आप, मैं आशा करता हूँ कि आप लोग कोऑपरेट करोगे, आपको बुरा नहीं लगेगा सर आप टाइम क्यों ले रहे हो इतना, क्योंकि ये फिर कॉम्प्लेक्स हो जाएगा अगर मैं तैंतीस तैंतीस ऐसे लिखाता गया ना तो। अब क्वेश्चन दोस्तों बॉडी वेट का आ सकता है कि भाई बॉडी वेट का कितना percent part extra cellular fluid बनाता है और बॉडी वेट का कितना परसेंट पार्ट इंट्रासेलुलर फ्लूइड बनाता है। अरे भाई बिल्कुल सिंपल है, कैसे है सिंपल? दोस्तों अभी मैंने आपको बताया कि भाई देखो इधर आ जाओ, पिछली स्लाइड में आ जाओ एक बार आप, ये आपकी पिछली स्लाइड आ गई, इसमें मैंने वाटर कितना बताया, 42 केजी बताया आपको वाटर, ठीक है। वापस अगले स्लाइड में आ जाओ, वाटर था 42 केजी, इसको याद रखो, वाटर था 42 केजी। अब मैंने आपको बताया दोस्तों कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड हमारी बॉडी का 20% होता है वेट, भाई ठीक है, वाटर कितना है, बयालीस केजी है, आप इस बयालीस केजी से भी लगभग निकाल सकते हो, और अगर आप बॉडी टोटल बॉडी वेट का निकालो तो वो और भी ज्यादा इजी हो जाएगा। टोटल बॉडी जो वेट है ना दोस्तों वो कितना है, सत्तर केजी है, तो सत्तर केजी का, सेवेंटी केजी का, ठीक है इधर लिखता हूं मैं, एक सेकेंड ना, हाँ देखो ये मैं इधर इसका लिख रहा हूं इसमें, है ना, सत्तर केजी का बीस परसेंट निकाल लो, क्योंकि मैंने टोटल बॉडी का तो बीस परसेंट वेट बोला ना, ये बनाता है, तो सत्तर केजी टोटल बॉडी वेट है, इसका बीस परसेंट निकाल लो, तो सत्तर केजी का बीस परसेंट कितना हो गया दोस्तों, तो ये हो गया आपका चौदह केजी, ठीक है, क्योंकि सत्तर को बीस से गुना करोगे तो चौदह सौ आ गए, और नीचे दो जीरो सौ लगाओगे तो चौदह केजी आ जाएगा। अब इधर इसका निकाल लो, तो सत्तर केजी का चालीस परसेंट निकाल लो, सत्तर केजी का चालीस परसेंट निकाल लो, तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ये अट्ठाईस केजी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बन गया कि भाई टोटल बॉडी वेट का कितना परसेंट होगा, तो चौदह केजी और अट्ठाईस केजी होगा। आप इसमें वाटर का भी निकाल सकते हो, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है ये। देखो आप अगर वैसे निकालना चाहे सर मैं वाटर के अकॉर्डिंग निकालूंगा, तो देखो बयालीस केजी था, तो बयालीस केजी टोटल वाटर था, बयालीस केजी का एक बटा तीन कितना होता है भाई, चौदह ही होता है, लगा लो। देखो आप अगर वैसे निकालना चाहो तो मैथ को अगर ज़्यादा लंबे लेवल तक ले जाना चाहो तो तीन एकम तीन, तीन तीन चौक बारह, चौदह के जी आ गया ना। और इधर दो बटा तीन से गुणा कर लो तो ये अट्ठाईस के जी आ जाएगा। तो चार क्वेश्चन बने, दोबारा से बता रहा हूँ, सुन लो एक बार। पहला क्वेश्चन क्या बनेगा कि भाई हमारी बॉडी के अंदर पाए जाने वाले वाटर का कितना पार्ट एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है। तो सिंपल से इस डब्बे को याद रखना, ये डब्बा मत भूलना, इसको याद रख लोगे तो आपकी हर कंसेप्ट क्लियर रहेगा। तो कहोगे कि सर तीन भाग है तो एक भाग है, तो एक बटा तीन। भाई इंट्रासेलुलर फ्लूइड कितना है सर, तीन भाग में से दो भाग हैं तो दो बटा तीन हो गया। दूसरा क्वेश्चन आएगा परसेंट में पूछ ले कि भाई वाटर का कितना परसेंट होता है, तो तीन पार्ट है तो तैतीस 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 हो गए, तो लगभग तैतीस परसेंट, ये लगभग छियासठ परसेंट। अब बॉडी वेट का पूछ ले तो बॉडी वेट साठ, वाटर जो है साठ परसेंट बनाता है, तो बीस परसेंट इधर और चालीस परसेंट इधर, ठीक है, बीस और चालीस परसेंट हो गया। फिर पूछ ले भाई वेट कितना होता है इनमें, तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में सीधा निकालो भाई बॉडी का बीस परसेंट है तो बीस परसेंट निकाल लो, सत्तर के जी बॉडी का वेट है, बीस परसेंट निकाला चौदह के जी हो गए, यहाँ पर अट्ठाईस के जी हो गए। तो इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हो, इससे ज्यादा कॉम्प्लेक्स और कुछ नहीं बनेगा, बस इतना हो जाएगा आपका तो बहुत है आपका। अब हम इसको और आगे लेवल पे लेके चलते हैं, ठीक है। इंट्रासेलुलर फ्लूइड का तो कोई लेना देना नहीं है, कुछ नहीं पढ़ना हमें, लेकिन मेन क्या पढ़ना है दोस्तों, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड को और आगे पढ़ना है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड को थोड़ा सा और आगे पढ़ना है, ठीक है। मैं दोबारा से आपको सीक्वेंस वाइज अब वापस लेके जाता हूं कि हमने क्या क्या पढ़ा, कैसे कैसे पढ़ा, ताकि आपको चीज क्या रहे दोस्तों, क्लियर रहे। सबसे पहले हमने पढ़ा दोस्तों ह्यूमन बॉडी। हमने क्या पढ़ा, ह्यूमन बॉडी। ह्यूमन बॉडी को हमने कितने भागों में बांटा, दो भागों में बांटा। एक बांटा हमने वाटर और एक मैंने लीन बॉडी वेट या सॉलिड लिख दिया इसको, सॉलिड। फिर वाटर को भी हमने दो भागों में बांटा, एक बांटा दोस्तों हमने एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड और दूसरा हमने क्या बांटा दोस्तों, इंट्रासेलुलर फ्लूइड, इंट्रासेलुलर फ्लूइड। अब एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड को भी और तीन भागों में बांटेंगे, ठीक है। मैं सीक्वेंस वाइज ले जा रहा हूं ताकि आप भूलो नहीं। इसको भी हम तीन भागों में बांटते हैं। पहला आता है दोस्तों इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड, इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड मतलब हमारी बॉडी की जो वेसल्स जो होती है ना, उन वेसल्स के अंदर पाया जाने वाला फ्लूइड क्या कहलाएगा, इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड कहलाएगा। दूसरा फ्लूइड कौन सा दोस्तों, जो सेल के बीच में पाया जाता है। तो आप पत-, आपको पता है दो सेल के बीच में पाया जाने वाला जो स्पेस होता है उसे हम इंटरस्टिशियल स्पेस के नाम से जानते हैं। तो दूसरा जो फ्लूइड हो गया दोस्तों क्या हो गया, इंटरस्टिशियल स्पेस। तो इसमें पाया जाने वाला फ्लूइड क्या कहलाएगा, इंटरस्टिशियल फ्लूइड कहलाएगा। और तीसरा जो फ्लूइड है ना दोस्तों वो क्या कहलाएगा आपका, ट्रांससेल्यूलर फ्लूइड कहलाएगा। जो हमारी बॉडी की जो कैविटीज जो होती है ना उनके अंदर पाया जाने वाला फ्लूइड क्या कहलाता है दोस्तों, ट्रांससेल्यूलर फ्लूइड कहलाता है। इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड ज्यादातर रिलेटेड है ब्लड से रिलेटेड, प्लाज्मा से रिलेटेड है। जो हमारे प्लाज्मा है ना दोस्तों मेनली उससे रिलेटेड होता है हमारा क्या, इंट्रावेस्कुलर। इंटरस्टिशियल फ्लूइड जो समझ में आ गया सेल के बीच में होता है। और ट्रांससेल्यूलर फ्लूइड का मतलब क्या हो गया दोस्तों, जैसे आपका सीएसएफ हो गया, ठीक है, आपका प्लूरल फ्लूइड हो गया, आपका साइनोवियल फ्लूइड हो गया, आपकी आंखों के अंदर पाया जाने वाला एक्वस ह्यूमर हो गया, विट्रस ह्यूमर फ्लूइड हो गया, हार्ट के चारों तरफ पाया जाने वाला जो पेरिकार्डियल फ्लूइड है वो हो गया, ठीक है। तो ये सारे फ्लूइड किसके अंदर काउंट होंगे दोस्तों, आपके ट्रांस सेलुलर फ्लूइड के अंदर क्या होंगे दोस्तों, काउंट होंगे। किसके अंदर काउंट होंगे, ट्रांस सेलुलर फ्लूइड के अंदर ये क्या होते हैं दोस्तों, काउंट होते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट जो चीज है ना दोस्तों, बस इनका अमाउंट जो है ना वो याद रख लो। मैं नहीं चाहता कि आप परसेंटेज याद रखो, तो रखना चाहो तो रख लो कि भाई कितना कितना बनाता है, तो याद रखने के लिए आप याद रख सकते हो कि ये चार परसेंट बनाता है, ठीक है, ये फोर्टीन परसेंट बनाता है, और ये कितना बनाता है दोस्तों, टू परसेंट बनाता है। एक्स्ट्रा सेलुलर जो फ्लूइड है वो हमारी बॉडी का कितना परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट है। उस ट्वेंटी परसेंट में तो हमारी बॉडी का चार परसेंट कौन बनाता है, इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड बनाता है, वेट चार परसेंट हमारी बॉडी का बोल रहा हूँ ये, ठीक है। ये तीनों किसके हैं, बॉडी के हैं, ये बॉडी के हैं, ध्यान रखना किसके हैं, बॉडी के हैं, ठीक है। बस बॉडी के याद रख लो। चार परसेंट हमारी बॉडी का वेट इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड बनाता है, चौदह परसेंट हमारी बॉडी का वेट इंटरस्टिशियल फ्लूइड बनाता है, और टू परसेंट वेट कौन बनाता है दोस्तों, ट्रांससेलुलर। चौदह चार अठारह दो कितने हो गए, बीस परसेंट हो गए। एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड हमने कितना परसेंट पढ़ा था दोस्तों, बीस परसेंट ही पढ़ा था हमारी बॉडी वेट का, और इंट्रासेलुलर फ्लूइड चालीस परसेंट पढ़ा था, तो बीस परसेंट हमारा वेट हो गया। अब आपको वजन याद करने की जरूरत है क्या? अगर वैसे इनके पार्ट, अगर आपको वैसे काम करना है नहीं, लेकिन फिर भी आप चाहो कि वैसे सर आप तो मुझे ये बताओ, बॉडी का मत बताओ कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड का बताओ, ठीक है। ये तो किसका हो गया, बॉडी का हो गया, ये तो किसका हो गया दोस्तों, लगभग बॉडी का हो गया। भाई आपके दिमाग में ये है कि सर मुझे तो याद करना ही है कि मुझे तो ये बताओ कि इसमें एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड का कितना परसेंट है। तो दोस्तों एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड तो खुद अपने आप में सौ परसेंट मानेंगे ना उसको, तो उसका बीस परसेंट होता है ये, लगभग सत्तर परसेंट ये होता है, और पांच दूनी दस, दस परसेंट ये होता है। याद रखने के लिए ऐसे याद रख लेना कि तीनों को आप पांच से मल्टीप्लाई कर देना, तो वो किसका आ जाएगा, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड को जाएगा याद रखने के लिए। चार पांच बीस, चौदह पांच सत्तर, दो पांच दस। तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड का बीस परसेंट बनाता है intravascular fluid, extra cellular fluid का सत्तर परसेंट बनाता है इंटरस्टिशियल फ्लूइड, और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड का टेन परसेंट बनाता है आपका ट्रांस सेलुलर फ्लूइड। तो इस प्रकार से भी आप इनको क्या कर सकते हो दोस्तों, याद रख सकते हो। देखो ये ये तरीका है। अब आपसे पूछे भाई केजी में, केजी में बताओ, तो भाई लगभग लगभग इसमें निकलता है, ठीक है। सत्तर केजी वेट है तो चार परसेंट के हिसाब से कितना हो गया, टू पॉइंट एट केजी हो गया। तो लगभग इंटर इंटरवेस्कुलर जो फ्लूइड होता है ना दोस्तों, लगभग वो कितना होता है, तो तीन लीटर के अबाउट होता है वो, ठीक है। तो इसके अलावा फिर आप चौदह परसेंट निकालोगे सत्तर केजी का, तो वो लगभग चौदह सौ अट्ठानवे तो शायद नाइन पॉइंट एट आएगा। तो याद रखने के लिए आपको याद रखना लगभग कितना होता है ये, दस लीटर होता है ये, ठीक है। और ये लगभग जो होता है ना दोस्तों, ये दो परसेंट हो गया, तो ये लगभग होता है आपका एक लीटर के करीब होता है ये। वैसे पाँच सौ एम एल से लेकर और एक लीटर तक वन टाइम के ऊपर पाया जाता है, क्योंकि एब्जॉर्ब भी होता रहता है ये फ्लूइड और वापस से सीक्रेट होता रहता है। तो वन टाइम पे हम अगर हम देखें तो लगभग जो ये फ्लूइड होता है ना दोस्तों, ये कितना होता है आपका, एक लीटर होता है, लगभग क्या होता है, एक लीटर होता है, ठीक है। तो इस इससे पहले वाली जो स्लाइड वो पूरी याद हो गई। इस स्लाइड में आपको बस तीन चीजें याद रखनी है, फोर फोर्टीन टू, ठीक है। या आप ऊपर नीचे करके लिखो तो दो चार चौदह ऐसे याद रख लो, ठीक है। या फिर मैं तो इसी तरीके से याद रखता हूँ, पहले इंट्रावेस्कुलर लो, फोर परसेंट है बॉडी वेट का, इंटरस्टिशियल चौदह परसेंट है। देखो मैं इसलिए बार बार रिपीट करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि जब ये क्लास खत्म होना तो आपको चीज़ें याद होनी चाहिए। ऐसे नहीं होना चाहिए दोस्तों कि बस मैं आपको पढ़ा दिया और आपको याद है नहीं, मैं चाहता हूँ क्लास में आपको याद हो जाए। इंट्रावेस्कुलर चार परसेंट, चौदह परसेंट, दो परसेंट। अब ये पूछे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड का कितना परसेंट है, तो इसको पांच से गुणा कर लो तो बीस परसेंट, सत्तर परसेंट, दस परसेंट। और अगर ये पूछे भाई कितने कितने लीटर में होते हैं ये, लगभग तीन लीटर, दस लीटर और एक लीटर ये क्या होते हैं दोस्तों, पाए जाते हैं, ठीक है। इस प्रकार से हमारे बॉडी के क्या बनते हैं दोस्तों, फ्लूइड बनते हैं। इस प्रकार से हमारी बॉडी के क्या बनते हैं, फ्लूइड बनते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे ना, वो मैं आपको पढ़ाऊंगा क्या, आयन पढ़ाता हूं एक बार कि भाई कौन कौन से आयन पाए जाते हैं। तो मेन चार पांच है दोस्तों, उनको हम देख लेते हैं भाई कौन कौन से आपको याद रखने हैं ना, वो ज्यादा डिपेंड करता है ना। तो मेन आपको याद कौन कौन से रखने हैं, देखो एक तो आपको याद रखना है दोस्तों सोडियम, ठीक है, सोडियम याद रखना है। एक आपको याद रखना है क्या, पोटेशियम, पोटेशियम भी इंपॉर्टेंट है। एक आपको याद रखना है दोस्तों कैल्शियम, कैल्शियम में पूछते हैं। एक आपको याद रखना है दोस्तों मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम याद रखना। और एक जो लास्ट है दोस्तों वो फॉस्फेट आता है आपका, ठीक है, लास्ट क्या आता है, फॉस्फेट। तो सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फॉस्फेट, ये देखो याद करने के लिए तो हजारों हैं भाई, कुछ भी याद रखो आप तो कितने सारे आयन हैं याद नहीं रख पाओगे, लेकिन इन पांच का जो नॉर्मल लेवल है ना वो आपको फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट अगर आप पढ़ रहे हो ना तो कम से कम इन पांचों का तो नॉर्मल लेवल आपको पता ही होना चाहिए। एग्जाम पे सीधा सीधा क्वेश्चन बनेगा कि इनमें से किसका नॉर्मल लेवल गलत दे रखा है, तीन का सही दे देगा, एक का गलत दे देगा, फंस जाओगे, क्योंकि आप तो सोडियम का याद रखते हो बस और पोटेशियम का याद रखते हो और किसी का याद रखते नहीं हो, इसलिए इन पांच का याद रख लो तो आपका क्या चल जाएगा दोस्तों, काम चल जाएगा। देखो सोडियम, मेरे को लगता नहीं शायद ही कोई ऐसा बच्चा होगा जिनको ये याद नहीं होंगे। तो सोडियम का जो होता है दोस्तों वो कितना होता है, 135 से लेकर और 145 मिली इक्विवेलेंट होता है लगभग, ठीक है। अगर हम बात करें पोटेशियम की, तो पोटेशियम का होता है दोस्तों 3.5 टू 5। कुछ बुक में 5.1 भी मिल जाता है, तो लड़ाई करने की जरूरत नहीं है मेरे साथ भी और, और अपने साथियों के साथ भी। कहीं झगड़ा करने लग जाओ कि 5 बताया सर, ये 5 थोड़ी होता है, 5.1 होता है, ये तो गलत है, ऐसा नहीं है, ठीक है। वैसे भी मैं आपको बताऊंगा कि पोटेशियम जो अपने सिम्टम्स देता है ना वो बहुत 6.5 टू 7 पे जाके देता है, इसलिए हम पोटेशियम को साइलेंट किलर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, वो आगे मैं बताऊंगा। अब आता है कैल्शियम। कैल्शियम को आप NCLEX में पढ़ोगे तो 8.6 टू 10 दे रखा है, लेकिन आपको दोस्तों 9 टू 11 mg पर डीएल याद रखना है, ठीक है। आपको याद कितना रखना है, 9 टू 11 mg पर डीएल आपको ये याद रखना है। इसके बाद आता है दोस्तों मैग्नीशियम। मैग्नीशियम और फॉस्फेट को मैं जिस क्रम में बताऊं ना उसमें याद रख लेना, क्योंकि इससे आपको चीजें जल्दी याद हो जाएंगी। मैग्नीशियम में 1.6 टू 2.6, अब इस 2.6 को खत्म करोगे तो 2.7 शुरू हो जाएगा, इसलिए मैं बता रहा था कि इस क्रम में ज्यादा सही रहेगा। और 2.7 टू कितना होता है, 4.5 mg पर डीएल होता है, ठीक है। तो one nine to eleven M G पर DL, one point six to two point six M G पर डीएल और 2.7 टू 4.5 mg पर डीएल क्या हो जाएगा दोस्तों, इनका लेवल हो जाएगा। तो ज्यादा भी नहीं है, तो इन पांच का लेवल आपको याद रखना ही रखना पड़ेगा, ठीक है, ये तो याद रखना ही पड़ेगा।
अब इनका नाम क्या है, ज्यादा कम होना, तो वो सब अब आगे बात कर लेंगे। उसे बिल्कुल सिंपल है भाई, सोडियम है तो नेट्रीमिया है, पोटेशियम है कैलेमिया है, ठीक है, कैल्शियम है कैल्शियमिया है, मैग्नीशियमिया है और फॉस्फेटेमिया है। तो ये हाइपर और हाइपो ज्यादा और कम कर दो, तो लेकिन ये लेवल आप सारे दोस्तों ये जरूर ध्यान रखना क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हमारे इस क्वेश्चन, अब जो हमारा जो क्वेश्चन है ना दोस्तों, उस क्वेश्चन में बात हो रही है किसकी, पोटेशियम की, ठीक है। पूरी रामायण पढ़ के, अब रामायण पढ़ने का मेरे को, को, कोई ऐसे कोई मेरा वो नहीं है दोस्तों, ठीक है, सॉरी मैंने ऐसे वर्ड बोले, रामायण मुझे नहीं बोलना चाहिए, मतलब कि पूरी जो हमने चीजें पढ़ी है ना, मेरा कोई ये मकसद नहीं है कि मैं आपको भाई घुमा के फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट से लाके यहाँ लाऊं। मैं चाहता हूं कि मैं आपको जब फंडामेंटल पढ़ाना स्टार्ट कर दिया तो आपकी पूरी क्लियर हो, हर चीज क्लियर हो। फ्लूइड पढ़ाना मेरे लिए यहाँ पर कोई जरूरी नहीं था, मैं सिर्फ पोटेशियम बता सकता था, बट मैं आपको मैं चाहता हूँ कि दोस्तों बेसिक से शुरू करवाऊँ, मैं आपको जो टाइम लग जाए लेकिन हम अच्छे तरीके से पढ़ें, ठीक है। तो वही मेरा मकसद है और वही मैं पूरा करवाना चाहता हूँ। तो हमारा जो क्वेश्चन है ना उस पर आते हैं हम एक बार। हमारे जो क्वेश्चन है दोस्तों उसमें ये है हमारा क्वेश्चन। तो हमारा जो क्वेश्चन है ना उसमें पूछा था भाई एक्सटेंसिव प्रोलॉन्ग्ड किसी भी पेशेंट के अंदर सर्जरी होगी तो कौन सा इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस देखेंगे, ठीक है। कुछ बातें करते हैं एक बार, एक चीज और बताता हूं मैं आपको। देखो ट्रांस सेलुलर फ्लूइड बताया था, एक होता है थर्ड स्पेसिंग, ठीक है। ट्रांस सेलुलर फ्लूइड में और थर्ड स्पेसिंग में डिफरेंस है, ध्यान रखना, ठीक है। चलो एक बार मैं लिखवा देता हूं। एक होता है दोस्तों ट्रांस सेलुलर फ्लूइड, ट्रांस सेलुलर जो मैंने अभी बात की थी, सारे फ्लूइड की हमने बात की थी, और एक होता है दोस्तों third spacing, third spacing, third spacing के अंदर जो फ्लूइड है ना वो ट्रैप होता है हमारी बॉडी के अंदर, और वो एस, वो फ्लूइड कहीं भी ट्रैप हो सकता है। जैसे प्लूरल इफ्यूजन हो रहा है वहां ट्रैप हो रहा है, ठीक है, पेरिकार्डियल इफ्यूजन हो रहा है वहां ट्रैप हो रहा है, एसाइटिस हो रहा है वहां ट्रैप हो रहा है। मैंने तीनों जो एग्जाम्पल बोले हैं ना दोस्तों, उनमें आपको एक चीज दिखाई दी होगी, प्लूरल इफ्यूजन भी डिसऑर्डर है, पेरिकार्डियल इफ्यूजन भी डिसऑर्डर है, और एसाइटिक, एसाइटिस जो है वो भी डिसऑर्डर है। तो अगर किसी डिजीज कंडीशन के कारण हमारा जो बॉडी कैविटीज हैं उनके अंदर फ्लूइड की जो अमाउंट है दोस्तों बढ़ जाती है ना, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं, उसे हम थर्ड स्पेसिंग के नाम से जानते हैं। जबकि सिर्फ ट्रांस सेलुलर फ्लूइड लिखा हुआ है ना तो इसका मतलब है नॉर्मल कंडीशन। ट्रांस सेलुलर लिखा है तो इसका मतलब नॉर्मल कंडीशन के अंदर भी हमारी बॉडी की कैविटीज के अंदर फ्लूइड पाया जाता है, जो मैंने आपको बताया थे किस प्रकार से पाए जाते हैं, ठीक है। फिर आता है सोडियम और पोटेशियम की एक चीज ध्यान रखना, सोडियम जो है ना दोस्तों, सोडियम वो आयन है जो सबसे ज्यादा किसके अंदर पाया जाता है, इंट्रा सॉरी मतलब कि एक्स्ट्रा सेलुलर है ये, ठीक है। सोडियम क्या है, एक्स्ट्रा सेलुलर, मतलब कि सेल के बाहर पाया जाता है ये। और पोटेशियम जो है ना दोस्तों सबसे ज्यादा कहां पाया जाता है, इंट्रासेलुलर। तो कोई आपसे पूछे भाई मोस्ट कॉमन इंट्रासेलुलर जो आयन है वो कौन सा है, इंट्रासेलुलर पूछे तो दोस्तों वो पोटेशियम आएगा, और एक्स्ट्रा सेलुलर पूछे तो वो क्या आएगा आपका, सोडियम आएगा। तो एक क्वेश्चन तो सिंपल सा बन गया कि भाई most abundant intracellular ion is potassium. Potassium की बात करें तो most abundant intracellular ion is potassium, potassium है हमारा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों पोटेशियम की, इस क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में हम बात करते हैं दोस्तों हाइपरकैलेमिया की। किसकी बात करते हैं हम, हाइपरकैलेमिया की बात करते हैं हम, हाइपरकैलेमिया। भाई पोटेशियम का लेवल जो मैंने आपको बताया दोस्तों कितना होता है, 3.5 टू 5 मिलीइक्विवेलेंट पर लीटर होता है, ये मैंने आपको बताया। तो मतलब कि सिंपल सी बात है कि लेवल अगर 5 मिलीइक्विवेलेंट से ज्यादा हो जाता है दोस्तों तो इसे हम किस नाम से जानेंगे, हाइपरकैलेमिया के नाम से जानेंगे। कि अगर लेवल 5 से ज्यादा चला गया तो इसे हम क्या बोलेंगे, हाइपरकैलेमिया। अब क्वेश्चन यहीं से बनता है। पहला क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेगा, चार ऑप्शन देगा कि which of the following is not a cause of hyperkalaemia, कि भाई हाइपरकैलेमिया का क्या कोज नहीं है। तो आपको उस क्वेश्चन को काटा लगाना है। उस क्वेश्चन पे क्या लगाना है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन पे जो आपसे पूछे कि भाई क्या होगा, तो ऐसे क्वेश्चन पे आप लगा दो काटा, के ए टी ए लगा दो कि भाई हाइपरकैलेमिया है ना, उसके क्या क्या होंगे कोजेज। चलो इधर साइड में करता हूं, कोजेज में काटा लगाना आपको, के ए टी ए, ठीक है, ये हो जाएंगे आपके कोजेज। ये हैं कोजेज, बस ये कोजेज याद रख लो, बहुत है। मुझे पता है बहुत सारे कोजेज होते हैं, बट ये याद रख लोगे ना तो आप, आपके लिए इनफ है ये, ठीक है। आप कोई कंसल्टेंट का एग्जाम तो दे नहीं रही हो कि भाई एसआरसीएफ के बाद में आप कंसल्टेंट बन रहे हो, उसके लिए कोई आपको एग्जाम देना पड़ रहा है, तो हम, हम हमारे लेवल के अनुसार पढ़ेंगे, उससे बाहर नहीं आएगा। के फोर है दोस्तों potassium sparing diuretic. K four क्या आएगा, पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक आएगा। अभी मैं इनको समझाऊंगा, पहले अभी हम बात करते हैं सिर्फ इतना, ठीक है। पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक एग्जाम्पल के रूप में लिखना चाहो तो लिख सकते हो। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्पायरोनलैक्टोन, शायद सब बच्चे जो भी हॉस्पिटल में काम करते हैं ना वो सब बच्चे इसका नाम जानते होंगे कि spironolactone is an example of the potassium sparing diuretic, और डायूरेटिक रूप में इसे यूज करते हैं। एक जो इसका एग्जाम्पल आता है दोस्तों दैट इज एमिलोराइड। एक इसका जो एग्जाम्पल आएगा वो क्या आता है दोस्तों आपका एमिलोराइड आता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है ए, ए फोर आएगा दोस्तों आपका एडिसन डिजीज। नाम एडिसन है लेकिन चीजें कम होती हैं, ऐड नहीं होती हैं, ध्यान रखना, याद रखने के लिए हमेशा याद रहेगा आपको। नाम ऐड है लेकिन चीजें क्या होती हैं दोस्तों, कम होती हैं, जुड़ती नहीं है। क्या चीजें कम होती हैं वो भी बताऊंगा। इसके बाद फिर टी आता है दोस्तों, टी फोर आता है टिश्यू डैमेज।
Tissue damage. Tissue damage वो चाहे किसी भी कारण से हो, बर्न के कारण भी हो सकता है, सर्जरी के कारण भी हो सकता है, और एक दोस्तों प्रोलॉन्ग्ड ब्लड ट्रांसफ्यूजन। तीन रीजन पढ़ने हैं आपको, तो तीन पढ़ने हैं आपको। तो एक आपको पढ़ना है इसमें बर्न, ठीक है, एक पढ़ना आपको सर्जरी, और एक आपको क्या पढ़ना है, प्रोलॉन्ग्ड बीटी, प्रोलॉन्ग्ड बीटी। इसके बाद आपका ए बच गया, सारे हो गए, तो ए फॉर याद रख लो एसिडोसिस, और एसिडोसिस में मेनली मेटाबॉलिक एसिडोसिस, एसिडोसिस में मेनली कौन सी, मेटाबॉलिक एसिडोसिस, ठीक है। एसिडोसिस में कौन सा दोस्तों, मेटाबॉलिक एसिडोसिस। के फॉर एक और याद रख लेना इसमें kidney disease, K for kidney disease और याद रख लेना, किडनी डिजीज, ठीक है। तो काटा हो गया, काटा से हाइपरकैलेमिया हो गया, potassium sparing diuretic, A for Addison disease, T for tissue damage और ए फॉर एसिडोसिस। अब हम रट, रटना तो हमें है नहीं ना, हमें तो समझना है, तो हम एक एक करके इनको समझते हैं कि भाई ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है ये, ठीक है, ये हो रहा है तो क्यों हो रहा है, उसको समझना हमारे लिए क्या है दोस्तों, जरूरी है, तो वो मैं आपको समझाता हूँ। देखो पहला, पहला क्या है दोस्तों, पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक है ये। भाई इसके कारण हाइपरकैलेमिया क्यों होगा? भाई सिंपल सी बात है कि कोई भी चीज अगर पोटेशियम को बॉडी से बाहर जाने से रोक रही है, ठीक है, ये वो डायूरेटिक है दोस्तों जो पोटेशियम को बॉडी से बाहर जाने से रोकती है। ये किस पे काम करती हैं? एक्चुअली में ये काम करती हैं एल्डोस्टेरोन के रिसेप्टर्स पर। एल्डोस्टेरोन जो है ना दोस्तों, वो क्या काम करता है, सोडियम का रिटेंशन करवाता है, सोडियम का रिटेंशन, और पोटेशियम का क्या करवाता है दोस्तों, एक्सक्रीशन करवाता है। अब हम एक काम करें, हम इस एल्डोस्टेरोन को क्या कर दें, ब्लॉक कर दें, इस एल्डोस्टेरोन को ब्लॉक कर दें। कोई भी हार्मोन काम करता है तो वो किस पे काम करता है, अपने रिसेप्टर के साथ जुड़ के काम करता है, हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनाता है। आप लोग अच्छे से पढ़ते हो कि भाई हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनेगा तो हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनकर ही कोई हार्मोन क्या कर सकता है, काम कर सकता है। तो हम एल्डोस्टेरोन के जो रिसेप्टर है ना दोस्तों, उनको क्या कर दें, हम ब्लॉक कर दें, तो एल्डोस्टेरोन सीक्रेट नहीं होगा या अपना फंक्शन नहीं परफॉर्म कर पाएगा। अगर अपना फंक्शन परफॉर्म नहीं कर पाएगा तो सोडियम का रिटेंशन नहीं होगा, मतलब सोडियम बॉडी में नहीं रुकेगा, और पोटेशियम का क्या नहीं होगा दोस्तों, एक्सक्रीशन नहीं होगा। अब पोटेशियम का क्या नहीं होगा दोस्तों, एक्सक्रीशन नहीं होगा। अब पोटेशियम का मान लो एक्सक्रीशन नहीं हो रहा, ठीक है, डायूरेटिक रूप में तो काम कर देगा क्योंकि सोडियम का रिटेंशन, सोडियम बाहर जाएगा, वाटर बाहर जाएगा, लेकिन ये साथ में पोटेशियम का एक्सक्रीशन नहीं होने देगा, मतलब कि पोटेशियम किडनी के थ्रू बाहर नहीं जाएगा। अब किडनी के थ्रू पोटेशियम बाहर नहीं जाएगा तो पोटेशियम का लेवल क्या होगा दोस्तों, इंक्रीज होगा, और पोटेशियम का लेवल इंक्रीज होना ही क्या कहलाता है, हाइपरकैलेमिया कहलाता है।
हाइपर कैलेमिया। वही तो मैंने बताया आपको पहला कि भाई पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक। सेम काम क्या होगा किडनी डिजीज में, भाई किडनी काम नहीं कर रही है, किडनी पोटेशियम को बाहर नहीं निकाल पाएंगी, पोटेशियम बाहर नहीं जाएगा, पोटेशियम का लेवल बढ़ेगा। इसलिए किडनी डिजीज के अंदर आपको पोटेशियम का लेवल भी क्या मिलता है, बढ़ा हुआ मिलता है। किडनी फेलियर की कंडीशन हो गई, ऐसी कंडीशंस में जाता, ठीक है। तो पहला पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक और किडनी डिजीज। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को सबको समझ में आ रहा होगा और कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। नेक्स्ट जो डिजीज है दोस्तों, नेक्स्ट क्या है, एडिसन डिजीज। मैंने कहा था नाम एडिसन है, एडिसन होता नहीं है इसमें कुछ। तो एडिसन डिजीज के अंदर ग्लूकोकोर्टिकोइड और मिनरलोकोर्टिकोइड का लेवल कम हो जाता है, डिक्रीज ग्लूकोकोर्टिकोइड और डिक्रीज मिनरलोकोर्टिकोइड। अब भाई मिनरलोकोर्टिकोइड की अगर हम बात करें तो एल्डोस्टेरोन भी क्या है, मिनरलोकोर्टिकोइड है। अभी हमने एल्डोस्टेरोन की बात की है, एल्डोस्टेरोन वही काम हो गया। एल्डोस्टेरोन क्या करवा रहा है, सोडियम का रिटेंशन और पोटेशियम का एक्सक्रीशन। सोडियम रिटेंशन करवा रहा है और पोटेशियम का क्या करवा रहा है दोस्तों, ये एक्सक्रीशन करवा रहा है। अब यहां पर ये देखो, इनका लेवल कम हुआ, एल्डोस्टेरोन का लेवल कम हुआ, सोडियम का रिटेंशन कम हुआ, पोटेशियम का एक्सक्रीशन कम हुआ। पोटेशियम बॉडी से बाहर नहीं जाएगा, पोटेशियम का लेवल बढ़ेगा, पोटेशियम का लेवल बढ़ेगा, क्या कहेंगे भाई, हाइपर कैलेमिया कहेंगे। क्या कहेंगे दोस्तों, हाइपर कैलेमिया। कोई दिक्कत? नेक्स्ट, नेक्स्ट दोस्तों क्या आता है इसके अंदर, नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों टिश्यू डैमेज। इसको समझने के लिए तो बहुत सिंपल कंसेप्ट है, कंसेप्ट से समझो ना हर चीज को तो ज्यादा सही रहेगा। भाई सिंपल सी बात है कि मैंने कहा कि सेल के अंदर पाया जाने वाला मेन जो आयन है ना दोस्तों, वो क्या है, पोटेशियम है। अब अगर हमारी बॉडी की कोई भी सेल डैमेज होगी तो पोटेशियम कहाँ आएगा दोस्तों, बाहर आएगा। बाहर आकर ब्लड में आएगा, ब्लड में आएगा तो पोटेशियम का लेवल बढ़ेगा। मतलब टिश्यू डैमेज होंगे तो सेल डैमेज होगी। भाई टिश्यू भी तो सेल से बने हुए होते हैं ना, कोई अपने आप तो टिश्यू बन नहीं गए। अब सेल डैमेज हुई तो उसमें से पोटेशियम बाहर आया, पोटेशियम ब्लड में आएगा, पोटेशियम का लेवल बढ़ेगा। तो कोई भी कंडीशन हो, बर्न होगा सेल डैमेज होगी, सर्जरी होगी उसके कारण भी होगा, और प्रोलॉन्ग्ड बीटी होगी उसके कारण भी होगा। ठीक है, तो टिश्यू डैमेज के अंदर शायद ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है। इसके बाद है फोर्थ, ठीक है, ये थर्ड था, काटा का हमारा थर्ड था टी। फोर्थ है दोस्तों एसिडोसिस। एसिडोसिस में मेनली मेटाबॉलिक एसिडोसिस। एसिडोसिस के अंदर एक्चुअली में क्या होता है कि हाइड्रोजन जो आयन है वो बढ़ेंगे, आप यही पढ़ते हो। तो ये हाइड्रोजन आयन जो है ना, ये दोस्तों क्या काम करते हैं ना कि ये सेल के अंदर एंटर करते हैं कंपनसेट करने के लिए, और ये पोटेशियम है ना ये बाहर आता है। अब पोटेशियम सेल से बाहर आएगा तो ब्लड में आएगा, तो ब्लड के अंदर पोटेशियम का लेवल क्या होगा दोस्तों, बढ़ेगा। इसलिए एसिडोसिस की कंडीशन के अंदर भी जो पोटेशियम है ना दोस्तों उसका लेवल क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। पोटेशियम का लेवल क्या हो जाता है दोस्तों, बढ़ जाता है। तो ये चार आपके क्या हो गए दोस्तों, रीजन हो गए। ये चार ऐसे रीजन हो गए जिसमें क्या हो रहा है, आपका जो लेवल है वो क्या हो रहा है, कम ज्यादा हो रहा है, ठीक है। मतलब चारों में लेवल बढ़ रहा है ना, हाइपरकैलेमिया कम ज्यादा नहीं बढ़ रहा है, सॉरी। अब हम देखते हैं नेक्स्ट, अब हम आते हैं नेक्स्ट क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के ऊपर आते हैं। अब आ जाते हैं हम क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के ऊपर। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन भाई सबसे पहले हम हार्ट की बात कर लेते हैं। हार्ट की, पोटेशियम एक ऐसा आयन है, चाहे ज्यादा हो चाहे कम हो, आप हाइपोकैलेमिया पढ़ोगे वहां भी और हाइपरकैलेमिया पढ़ोगे वहां भी, इसके कारण जो है ना डिसरिथमिया होगा ही होगा। और दोनों ही कंडीशन के अंदर जो, जो रिदम है वो स्लो पल्स जो है स्लो वीक और क्या हो जाती है दोस्तों, इरेगुलर हो जाती है। तो ध्यान रखना slow weak and irregular pulse हो जाती है, इरेगुलर, ठीक है। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं बीपी की। तो पोटेशियम जब बढ़ता है ना तो उसके कारण जो बीपी है ना दोस्तों वो क्या हो जाता है आपका, कम हो जाता है। बीपी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। भाई पल्स ही स्लो हो गई, वीक हो गई, हार्ट ही सही से काम नहीं कर रहा, तो सिंपल सी बात है बीपी भी कम होगा। और साथ में क्या होगा दोस्तों, डिसरिथमिया होगा। साथ में क्या होगा, डिसरिथमिया होगा। दूसरा रीजन ये भी होता है बीपी का, क्योंकि आप एक बात बताओ, सोडियम और पोटेशियम जस्ट ऑपोजिट काम करते हैं। सोडियम का रिटेंशन होता है, पोटेशियम का क्या होता है दोस्तों, एक्सक्रीशन। अब पोटेशियम मान लो बॉडी के अंदर है तो सोडियम के आउट होने के चांसेस होते हैं ना, एक कंसेप्ट मान सकते हो आप इस हिसाब से। तो सोडियम बाहर जाएगा तो वाटर बाहर जाएगा, और सोडियम और वाटर दोनों बाहर जाएंगे तो बीपी क्या होगा दोस्तों, गिरेगा, तो उस कारण भी बीपी गिरेगा। और हार्ट भी कंपनसेट हो रहा है तो उससे भी हो रहा है। तो हार्ट में क्या देगा, स्लो वीक और इरेगुलर पल्स दिखाई देंगी, बीपी कम होगा और साथ में क्या होगा दोस्तों, डिसरिथमिया। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों मसल्स पे। तो पहला हो गया हमारा हार्ट पे, दूसरा हम बात करते हैं किस पे, मसल्स के ऊपर। सेकंड हम बात करते हैं मसल्स पे। तो भाई मसल्स के लिए भी जरूरी है, जब ये नहीं होगा तो पर्सन के अंदर क्या दिखाई देगी दोस्तों, वीकनेस दिखाई देगी, जिसका उसको समझ में भी नहीं आएगा स्टार्टिंग में कि भाई क्या है। इसलिए मैंने आपको कहा था कि शुरू के अंदर है ना एक्चुअली में और सिम्टम तो नहीं आते, ये जो इरेगुलर पल्सेज ये सब नहीं दिखाई देते हैं ना, मेन जो सिम्टम दिखाई देते हैं ना वो मसल से रिलेटेड दिखाई देते हैं। मसल्स की वीकनेस होगी, रीजन नहीं पता होगा कारण क्या हो रहा है, इसलिए इसको वैग्यू बोला हमने, नहीं पता क्या रीजन है, बस मसल्स की क्या दिखाई देती है दोस्तों, वीकनेस। एक बुक के अंदर दे रखा है कि this is the first symptom of the hyperkalaemia, ठीक है। तो हो सकता है कई बार कोई किसी एग्जाम में उस बुक से उठा ले, पता लग जाए, तो इस क्वेश्चन को ध्यान रखना कि first symptom of the hyperkalaemia क्या आता है दोस्तों, वैग्यू मसल्स वीकनेस आता है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा देख लेना। नेक्स्ट जो है दोस्तों इसके अंदर नेक्स्ट क्या होगा भाई, मसल्स पे और भी फर्क पड़ेंगे। तो मसल्स के अंदर क्या होती है दोस्तों, ट्विचिंग होती है। तो छोटी जो मसल्स होती है ना दोस्तों, वो अगर कॉन्ट्रैक्शन करती है तो वो ट्विचिंग कहलाता है, ठीक है। छोटी मसल्स जो करती है वो क्या कहलाता है, ट्विचिंग कहलाता है। साथ में क्या होगा दोस्तों, क्रैम्प्स आएंगे, साथ में होंगे क्रैम्प्स। एक नमनेस और टिंगलिंग देखने को मिलेगी, तो पैरस्थीसिया। ध्यान रखना मैं टिटेनी नहीं लिख रहा हूं, टिटेनी कैल्शियम से रिलेटेड है, हाइपोकैल्शियम में दिखाई देगा। कई बार बच्चे है ना साथ साथ जोड़ लेते हैं, नमनेस, टिंगलिंग, पैरेस्थीसिया, टिटेनी, तो टिटेनी मैं नहीं लिख रहा हूं, ये ध्यान रखना। अगर बहुत ज्यादा लेवल हो जाए ना दोस्तों, जिसे हम बोलते हैं लीथल डोज, मतलब बहुत ज्यादा, मतलब कि पोटेशियम का लेवल ज्यादा चला जाए ना, तो फ्लैसिड पैरालिसिस हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, फ्लैसिड पैरालिसिस। अगर बहुत ज्यादा लेवल हो गया तो उसके कारण दोस्तों क्या हो जाता है, फ्लैसिड पैरालिसिस भी हो जाता है, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम हो गए किसके आपके, एक हार्ट का हो गया, एक आपका किसका हो गया दोस्तों, आपका मसल्स का हो गया। हार्ट का और मसल्स के क्या हो गए दोस्तों, आपके सिम्टम हो गए हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं किसकी, हाँ मसल्स की एक चीज और ध्यान रखना, मसल्स में ही लिख लेना, हाँ इधर लिखा देता हूं, कहां तक हूं मैं, हाँ। अब एक बात बताओ भाई, रेस्पिरेशन के लिए भी तो मसल चाहिए ना, तो सोचो दोस्तों कि रेस्पिरेटरी मसल्स भी काम नहीं करें, क्योंकि मसल्स के अंदर वीकनेस आ रही है, तो रेस्पिरेटरी फेलियर भी हो सकता है ना। तो ये भी लिख लो एक रेस्पिरेटरी फेलियर, रेस्पिरेटरी फेलियर भी देखने को मिल सकता है। तो सारे मसल्स रिलेटेड हो गए, तो मसल्स के लिए जरूरी है, जब नहीं होगा तो मसल्स में वीकनेस होगी, ट्विचिंग होगी, क्रैम्प्स होंगे, पैरेस्थीसिया होगा, और मसल्स की टोन खत्म हो जाएगी तो फ्लैसिड पैरालिसिस हो जाएगा, और रेस्पिरेटरी मसल्स काम नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, रेस्पिरेटरी फेलियर भी हो जाएगा, रेस्पिरेटरी फेलियर भी हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं इसके अंदर नेक्स्ट कि जीआई ट्रैक्ट से रिलेटेड देखते हैं। अब जीआई ट्रैक्ट की एक बहुत अच्छी ट्रिक बताता हूं दोस्तों आपको मैं, ठीक है, जो मैं खुद भी पढ़ता था, जब मैं यूज करता था। जीआई ट्रैक्ट है ना, उसको याद करना बहुत सिंपल है। जीआई ट्रैक्ट में याद करने के लिए ना आपको सिर्फ एक छोटा सा चीज याद करनी है कि भाई पोटेशियम और फ्लूइड, दो चीजें, ठीक है। वैसे मैं पोटेशियम पढ़ा रहा हूं आपको, लेकिन मैं याद करवा रहा हूं आपको। पोटेशियम और फ्लूइड जो है ना दोस्तों, इन दोनों के अंदर है ना ये दोनों बढ़ते हैं तो मोटिलिटी बढ़ती है, मतलब जीआई ट्रैक्ट की गैस्ट्रिक मोटिलिटी, पेरिस्टालसिस मूवमेंट क्या होते हैं, बढ़ते हैं। फ्लूइड में भी बढ़ते हैं जब बढ़ते हैं। इन दोनों में अगर कम होते हैं तो कम होंगे। अगर पोटेशियम मान लो कम हो गया, हाइपोकैलेमिया हो गया, तो जीआई मोटिलिटी कम होगी और फ्लूइड में भी। बाकी सब के अंदर है ना ऑपोजिट याद करना है। बाकी सब में क्या याद करना है दोस्तों, ऑपोजिट। सोडियम का पूछे ऑपोजिट, कैल्शियम का पूछे ऑपोजिट, ठीक है। बढ़ेगा तो मोटिलिटी कम, कम हो गया ज्यादा, तो आपको सिम्टम निकल के आ जाएंगे, आपको याद रटना नहीं पड़ेगा आपको, है ना। एक ट्रिक से आपको चीजें क्या हो जाती हैं, क्लियर हो जाती हैं। अब देखो मोटिलिटी कभी भी बढ़ेगी तो डायरिया होगा या कॉन्स्टिपेशन होगा। अरे भाई सोचो कि मोटर चल रही है और तेज स्पीड से भगा रही है चीजों को, ठीक है, आपका कंटेंट जा रहा है और मोटिलिटी बढ़ी तो भाई डायरिया होगा, और अगर मोटिलिटी कम होगी तो कॉन्स्टिपेशन होगा। तो सिंपल सी बात है, मैंने बताया कि पोटेशियम के अंदर ज्यादा है तो कम होगा, तो भाई ज्यादा मतलब हाइपरकैलेमिया है, तो हाइपरकैलेमिया तो ज्यादा है, और ज्यादा है तो दोस्तों मोटिलिटी बढ़ेगी, मोटिलिटी बढ़ेगी। तो ये लो भाई मोटिलिटी क्या हो गई, इंक्रीज हो गई, तो मोटिलिटी इंक्रीज होगी तो क्या होगा, डायरिया। तो सिंपल सा क्वेश्चन बन जाएगा, ध्यान रखना, आप लोग समझ भी नहीं पाओगे कि भाई पोटेशियम का लेवल बढ़ता है तो हाइपरकैलेमिया में क्या दिखाई देता है दोस्तों, डायरिया दिखाई देता है। हाइपरकैलेमिया में क्या दिखाई देता है दोस्तों, डायरिया दिखाई देता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। हाइपरकैलेमिया में डायरिया दिखाई देता है, ये आपको क्या रखना है दोस्तों, याद रखना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट और जो सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग आप लोगों के लिए होता है वो ईसीजी चेंजेस के बारे में बात करते हैं। अब हम पढ़ते हैं ईसीजी चेंजेस, कि इसके अंदर ईसीजी चेंजेस भी होते हैं, तो ईसीजी चेंजेस की बात भी कर लेते हैं। ईसीजी चेंजेस, ईसीजी चेंजेस में याद रखने के लिए आपको याद रखना है भाई ईसीजी में होते क्या है, पी क्यू आर एस और टी, सब पे फर्क पड़ेगा, पी पे भी, क्यू आर एस पे भी, टी पे भी। पी पे क्या फर्क पड़ता है दोस्तों, फ्लैट पी वेव हो जाती है, पी वेव जो होती है वो क्या हो जाती है, फ्लैट हो जाती है, तो फ्लैट पी वेव हो जाती है। क्यू आर एस जो कॉम्प्लेक्स है ना दोस्तों वो क्या हो जाता है, वाइड एंड हो जाता है, wide end Q R S complex, wide end Q R S complex, Q R S complex. और जो टी वेव जो होती है ना दोस्तों वो टोल हो जाती है, tall T wave, tall T wave. और ज्यादा से ज्यादा और पूछेगा ना तो पी आर जो इंटरवल है ना वो प्रोलॉन्ग्ड होता है, P R interval, P R interval क्या होता है, प्रोलॉन्ग्ड होता है। मैं सच बता रहा हूं, मैं इमरजेंसी के अंदर काम करता हूं हॉस्पिटल में, मैं सच में मैं जब भी किसी भी पेशेंट का जब हम पोटेशियम लेवल देखते हैं ना तो मैं उसका ईसीजी जरूर देखता हूं, और मैं ये मैं देखता हूं कि भाई ईसीजी के अंदर क्या चेंजेस आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, क्या हम पढ़ते हैं जो। और आपको सच में आप हॉस्पिटल में काम करोगे ना तो आपको जरूर देखने को मिलेगा। पोटेशियम का जब लेवल बढ़ता है ना दोस्तों तो उसके कारण और कोई चीज देखने को नहीं मिले, लेकिन आपको ये जरूर देखने को मिलेगा, टोल टी वेव देखने को जरूर मिलेगा आपको, टोल टी वेव जरूर देखने को मिलेगा। आप एक बार जरूर चेक करना, ठीक है। कभी भी अगर आप हॉस्पिटल में काम करते हो तो चेक करना, जो नहीं करते वो मेरे साथ आ जाओ।
कहाँ गया जी, एक मिनट रुकना दोस्तों, यस दिस वन, ये देखो, ठीक है, थोड़ा सा इसको जूम करता हूँ। देखो ये फायदा होता है ना इसका, थोड़ी सी क्लियरिटी अच्छी होती है, जो पीछे बोर्ड पे है ना हम इतना पढ़ नहीं पाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये देखो आप, देखो पी वेव जो है ना वो नहीं आ रही, पहली चीज, पहली चीज तो यहाँ पे जो पी वेव है वो नहीं दिखाई, अरे यार कहाँ गया, हाँ ये रहा। आप इसमें देखो खुद, ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो आपको कोई भी पी वेव दिखाई दे रही है, पी वेव नहीं दिखाई दे रही, पहली चीज। दूसरी चीज दोस्तों जो टी वेव है ना, ये देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, टी वेव आपको क्या दिखाई दे रही है दोस्तों, टोल दिखाई दे रही है। क्या दिखाई दे रही है, टोल। तो देख लो टी वेव टोल दिखाई दे रही है, ठीक है। इसके अलावा पी वेव जो है दोस्तों वो फ्लैट दिखाई दे रही है। तो आपको ऐसी चीजें याद भी हो सकती हैं, ऐसे आप इसको क्या कर सकते हो दोस्तों, याद कर सकते हो, ठीक है। अब हम आते हैं दोस्तों नेक्स्ट, इसके बाद इसके मैनेजमेंट के ऊपर आते हैं हम। इसके बाद नेक्स्ट किस पे आते हैं, इसके मैनेजमेंट पे आते हैं। अब हम आते हैं मैनेजमेंट पे। क्या हो गया, शायद जूम ज्यादा हो गया, ये लो। अब हम आते हैं इसके मैनेजमेंट के ऊपर। तो अगर हम दोस्तों इसके मैनेजमेंट की बात करें ना, तो मेन हमारा मकसद क्या है, पोटेशियम को बाहर भेजना है। मेन मकसद ही क्या है दोस्तों हमारा, पोटेशियम को बाहर भेजना है। एक हार्ट के ऊपर ज्यादा फर्क पड़ा है, हार्ट बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, जिस रिदम में होता है उसको भी ठीक करना हमारा मकसद होता है। तो हम तीन चीजें करेंगे। एक चीज हम क्या करेंगे दोस्तों, पोटेशियम को, पोटेशियम को रिमूवल करेंगे। तो पोटेशियम रिमूवल, ठीक है, फ्रॉम बॉडी। भाई पोटेशियम को बॉडी से क्या कर दो दोस्तों, आप रिमूव कर दो। दूसरा चीज, आप पोटेशियम को बॉडी से रिमूव नहीं कर सकते मान लो, तो आप एक काम करो ना, पोटेशियम की जगह कहाँ है, सेल के अंदर है, तो सेल में भेजो। तो दूसरा काम आप क्या करोगे दोस्तों, इंट्रासेलुलर, इंट्रासेलुलर शिफ्टिंग कर दो। पोटेशियम की क्या कर दो दोस्तों, इंट्रासेलुलर शिफ्टिंग कर दो। अब पोटेशियम को बॉडी से रिमूव करने के लिए क्या तो आप यूरिन के थ्रू करोगे या फिर जीआई ट्रैक्ट के थ्रू करोगे। तो अगर आप जी यूरिन के थ्रू कर रहे हो तो क्या यूज करोगे दोस्तों, फ्रूसेमाइड यूज करोगे। आपको मैंने पढ़ाया हुआ है, लेसिक्स के नाम से आता है, ठीक है, आपका लूप डायूरेटिक होता है ये, ये हमने पढ़ा हुआ है कि लूप डायूरेटिक का ये काम करता है। तो फ्रूसेमाइड के थ्रू जो पोटेशियम है दोस्तों क्या होता है, एक्सक्रीट होता है, तो वहां से रिमूव कर देंगे, ठीक है। ये आपने कम पढ़ा होगा मुझे पता है। आपने जो मेन पढ़ा हुआ है वो है पढ़ा हुआ है सोडियम पॉलीस्टाइरीन, सोडियम पॉलीस्टाइरीन। ध्यान रखना कि इसको हम है ना दोस्तों 30 से और 60 ग्राम देते हैं, क्या तो हम इसको पर ओरल देंगे या पर रेक्टल देंगे। उससे क्या होगा, ये जीआई ट्रैक्ट के थ्रू पोटेशियम को क्या करता है दोस्तों, बाहर निकाल देता है। किसी का मान लो किडनी काम नहीं कर रही है तो जीआई ट्रैक्ट के थ्रू बाहर निकालो पोटेशियम को। तो पोटेशियम को आप फ्रूसेमाइड या फिर सोडियम पॉलीस्टायरीन के द्वारा, सोडियम पॉलीस्टायरीन 30 से 60 ग्राम देते हैं, पर ओरल देंगे या फिर रेक्टल देंगे। फ्रूसेमाइड जो है वो दोस्तों 20 एमजी से लेकर और भी डोज बढ़ा सकते हैं, 40 एमजी तक भी दे सकते हैं, ठीक है। तो 20 टू 40 एमजी आईवी हम इसको देते हैं। अब है इंट्रासेलुलर शिफ्टिंग। तो भाई हम पोटेशियम जो है ना उसको अपने घर भेजेंगे, भाई तू एक काम कर, बहुत परेशान कर लिया हमें, तो अपने घर जा, तू सेल के अंदर आया है, सेल के अंदर जा, यहाँ क्या कर रहा है, तो सेल के अंदर भेजो। अब सेल के अंदर भेजने के लिए हमारे पास एक आदमी है जिसका क्या नाम है दोस्तों, इंसुलिन है, सबको पता है। ये जो इंसुलिन है ना दोस्तों, ये ये अच्छा काम करता है, ये पोटेशियम को कहाँ भेज देगा दोस्तों, सेल के अंदर भेज देगा। क्या हो गया, इंट्रासेलुलर शिफ्टिंग हो गई। लेकिन भाई ये ऐसे करा, मैं ये तो काम कर दूंगा लेकिन मुझे मिठाई चाहिए, तो मुझे मिठाई दोगे ना तब ये काम करूंगा मैं। क्यों? क्योंकि इंसुलिन दोस्तों, सोचो कि आप किसी पेशेंट को इंसुलिन दे रहे हो आप, ठीक है, ज़्यादातर रेगुलर इंसुलिन दी जाती है एट टू टेन यूनिट। अब इंसुलिन दोगे तो इंसुलिन तो शुगर के लेवल को गिरा देगा। अब ये यहाँ तो ये तो नहीं लिखा ना कि डायबिटिक पेशेंट है, वो पेशेंट नॉर्मल है, हाइपरकैलेमिया है उसको बेचारे को, आपने उसको इंसुलिन दे दी, साथ में शुगर दिया नहीं, उसका तो शुगर लेवल गिर गया, तो हाइपोग्लाइसेमिया हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों हमें क्या करना पड़ेगा, इंसुलिन दोगे साथ में डेक्सट्रोज जरूर दोगे। डेक्सट्रोज देने का पर्पज यहाँ पर इंसुलिन का क्या है दोस्तों, मेंटेन करना है। इंसुलिन के कारण जो शुगर का लेवल गिरा है ना, उसको क्या करना है दोस्तों, मेंटेन करना है। तो आप वो चीज भी कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अब बस एक चीज और कर दो भाई, अब क्या काम कर दो, जो आपका जो डिसरिदमिया है उसको लिए, तो पोटेशियम को बैलेंस करने के लिए हम क्या काम करते हैं दोस्तों, कैल्शियम देते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो जो डिसरिदमिया है, डिसरिदमिया है उसको बैलेंस करने के लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, कैल्शियम देंगे। तो क्या तो कैल्शियम ग्लूकोनेट देंगे, कैल्शियम ग्लूकोनेट देंगे, या फिर हम क्या देंगे दोस्तों, कैल्शियम क्लोराइड देंगे। क्या तो कैल्शियम ग्लूकोनेट देंगे या फिर क्या देंगे, कैल्शियम क्लोराइड देंगे। बस इससे आप बैलेंस कर लो। चलो बस अब खत्म हो गया, बहुत पढ़ लिया हमने। अब वापस से आ जाते हैं हम हमारे क्वेश्चन के ऊपर लौट के, ठीक है। एक ये डायग्राम दिखा देता हूँ आपको मैं एक बार, ये देखो, ठीक है। फीमेल के अंदर है ना, मेल की तुलना में जो वाटर है थोड़ा सा फ्लूइड जो थोड़ा सा क्या होता है, कम होता है। देखो इसमें थोड़ा सा याद हो जाएगा इसलिए मैं ये लेके आया हूँ। सॉलिड जो है वो फोर्टी परसेंट है और जो फ्लूइड है या वाटर है वो सिक्सटी परसेंट होता है, ठीक है। इसमें से टू थर्ड जो होता है वो दोस्तों क्या होता है, इंट्रासेलुलर फ्लूइड होता है, और वन थर्ड जो होता है दोस्तों इसके अंदर क्या होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है, ठीक है। ये और बाकी का छोड़ो, ये अभी हमें उस प्रकार से मैंने पढ़ाया है उसी प्रकार से आप इसको याद रखो। चलो वापस आते हैं क्वेश्चन के ऊपर लौट के।
ये हमारा क्वेश्चन था। क्वेश्चन जो है दोस्तों उसमें अंदर दे रखा है कि क्लाइंट है, एक्सटेंसिव प्रोलॉन्ग्ड सर्जरी है, तो भाई सर्जरी के कारण हम क्या मॉनिटर करेंगे दोस्तों, पोटेशियम मॉनिटर करेंगे। बस सर्जरी के कारण हम क्या मॉनिटर करेंगे, पोटेशियम मॉनिटर करेंगे। तो ये बस, तो लिख लो इसमें, <coughs> सॉरी लिख लो एक्सटेंसिव, लिखो एक्सटेंसिव एंड प्रोलॉन्ग्ड सर्जरी वाले क्लाइंट में, प्रोलॉन्ग्ड सर्जरी वाले क्लाइंट में पोटेशियम को मॉनिटर करना चाहिए, पोटेशियम को मॉनिटर करना चाहिए। ठीक है, पोटेशियम को क्या करेंगे दोस्तों, मॉनिटर करेंगे। बस सिंपल सा क्वेश्चन था। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है दोस्तों क्या है कि how should a nurse prepare an IV piggyback medication. ठीक है, एक नर्स है दोस्तों, वो आईवी पिगी बैक जो मेडिकेशन है ना वो किस प्रकार से क्या करेगी दोस्तों, प्रिपेयर करेगी। आईवी पिगी बैक मेडिकेशन को कैसे प्रिपेयर करेगी for administration of client receiving an IV infusion. ठीक है भाई, कोई भी आईवी इन्फ्यूजन है उसको एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए जो पिगी बैक है उसका यूज कर रही है। देखो आपको मैं एक चीज बताना चाहता हूँ, ये हमने पढ़ लिया, मैं एक बार आपको पिक्चर दिखा देता हूँ, फिर हम इस क्वेश्चन पे आएंगे लौट कर वापस। पिगी बैक क्या होता है दोस्तों कि एक जो मेन जो प्राइमरी जो सॉल्यूशन है ना उसके साथ में हम दूसरा सॉल्यूशन यूज करते हैं, सेकेंडरी सॉल्यूशन क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो यहाँ पर आपको ये दिख रहा है ये वाला, ठीक है, ये वाला क्या है दोस्तों आपका पिगी बैक है। ये क्या है, पिगी बैक है। तो उस प्राइमरी सेट के साथ इस पिगी बैक को क्या कर देते हैं दोस्तों, हम कनेक्ट कर देते हैं। ठीक है, तो स्लो स्लो इसके साथ में क्या होता रहता है, जा, जाता रहता है। तो ये क्या है, पिगी बैक है। ठीक है, बस इतना सा याद रखना है, कोई ज्यादा इसमें डिटेल में आपको जाना नहीं है। <coughs> सॉरी, एक चीज दोस्तों आप इसमें क्या देख रहे हो कि इसकी जो हाइट है ना, जो प्राइमरी वाले से क्या रहनी चाहिए दोस्तों, ज्यादा रहनी चाहिए। ठीक है, ये चीज को ध्यान रखना कि इसकी जो हाइट है वो क्या रहनी चाहिए, इससे ज्यादा रहनी चाहिए। अब आ जाओ क्वेश्चन पे। बस सिंपल है, चाहे आप कोई भी काम कर रहे हो ना, आप इंजेक्शन लगाने जा रहे हो, पिगी बैक लगाने जा रहे हो, उससे रिलेटेड ही यहाँ पर टेक्निक से रिलेटेड ही पूछ रहा है वो। भाई किसी भी पेशेंट के अंदर जब आप पिगी बैक लगा रहे हो तो क्या क्या चीजें करोगे। पहला दे रखा है wear the clean gloves to check the IV site.
ठीक है, कि भाई आप क्या करोगे दोस्तों, क्लीन ग्लव्स पहनोगे आईवी साइट को क्या करने के लिए दोस्तों, चेक करने के लिए। तो सही बात है भाई, ग्लव्स तो हमें पहननी है ना, चाहे आप कोई भी चीज करो तो ग्लव्स तो आप वैसे भी पहनोगे, तो ये चीज बिल्कुल सही है। सेकंड के देखा rotate the bag after adding the medication, सही बात है, कोई भी मेडिकेशन अगर आप डाल रहे डाल रहे हो तो उसके बाद में उस, उस बैग को क्या करते हैं दोस्तों, हम रोटेट करते हैं, तो ये बात भी सही है, rotate the bag after adding the medication. Third जो ऑप्शन है दोस्तों वो क्या कह रहा है, use hundred M L of fluid to mix the medication. भाई कोई भी जो मेडिकेशन है ना उसको मिक्स करने के लिए हंड्रेड एम एल फ्लूइड, दोस्तों ये कोई जरूरी नहीं है, कोई मेडिकेशन है उसको हम कम में मिक्स करते हैं, किसी को ज़्यादा में भी मिक्स करना पड़ जाता है, तो कोई ऐसा प्रोटोकॉल नहीं है कि भाई मेडिकेशन पिगी बैग यूज करो तो हंड्रेड एम एल में क्या करोगे आप दोस्तों, मिक्स करोगे, तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। नेक्स्ट जो ऑप्शन वो क्या करे, change the needle before adding the medication, ऐसा भी कोई जरूरी नहीं है भाई, आप कोई भी नीडल मान लो दोस्तों यूज कर रहे हो तो नीडल को जब तक मान लो जो नीडल है दोस्तों वो असेप्टिक है, स्ट्राइल है, तो उसको चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। अब इसमें डायरेक्टली हमें इसने कुछ नीडल का यूज भी नहीं बताया, न कोई रीजन बताया, सीधा लिख दिया, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा आपका। नेक्स्ट जो ऑप्शन दोस्तों क्या करा है कि प्लेस द आईवीपीबी, ठीक है, मतलब कि यही IV piggy bag at a lower level than the existing IV. मैंने आपको अभी बताया भाई कि इसका जो लेवल है वो हम क्या रखेंगे, थोड़ा सा हाई रखेंगे, अब वो रखेंगे, लोअर नहीं रखेंगे, तो ये भी गलत हो जाएगा। Use sterile technique when preparing the medication, हाँ सही है भाई, स्टेराइल टेक्निक का क्या करेंगे हम दोस्तों, यूज करेंगे, use sterile technique when preparing the medication. अब इसमें ना ज्यादा मत लिखो आप, बस इसमें आप एक लाइन लिख लो कि पिगी बैग की, आईवी पिगी बैग की जो हाइट है वो प्राइमरी जो फ्लूइड है उससे हाई रखी जाती है, ठीक है, बस ये लाइन लिख लो, बाकी की चीजें इतनी इंपॉर्टेंट है नहीं, वो, वो आप वैसे भी कर सकते हो। तो लिख लो, लिखो आईवी पिगी बैग की, आईवी पिगी बैग की हाइट, हाइट प्राइमरी, ये सेकेंडरी होता है, आईवी पिगी बैग सेकेंडरी होता है, प्राइमरी आईवी बैग की हाइट से, हाइट से ज्यादा रखा जाता है, ज्यादा,
I can't help that I keep learning to experience.
ज्यादा रखी जाती, बस इतना लिख लो आप तो बहुत है, और कोई ज्यादा इतना डिटेल में आपको जाने की इसमें जरूरत है नहीं, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमने कोई क्वेश्चन मिस तो नहीं किया ना बीच में? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिर पता लग जाएगा।
ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका आईवी फ्लूइड से रिलेटेड है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों ये आपका। भाई जितने भी जो फ्लूइड है ना उनकी बात करेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। A nurse administer an IV solution at 0.45% sodium chloride in what category of fluid does this nurse sorry does this solution belong. ठीक है, नर्स नर्स आते आते मतलब दिमाग में बस नर्स छप गया कि भाई नर्स ही नर्स आ रहा है। ठीक है, तो दोस्तों तीन प्रकार के फ्लूइड होते हैं, आपको पता है कि भाई जो हमारी जो ब्लड की जो ऑस्मोलरिटी है उसके लगभग लगभग पास वाले जितने भी फ्लूइड होंगे वो आइसोटोनिक होंगे, जो हमारी ब्लड की ऑस्मोलरिटी है उससे ज्यादा वाले होंगे वो हाइपरटोनिक होंगे और उससे कम वाले होंगे वो हाइपोटोनिक होंगे। ठीक है, तो तीन प्रकार के फ्लूइड होते हैं, बस उनको आपको याद रखना है कि भाई कौन से फ्लूइड हाइपोटोनिक होते हैं, कौन से हाइपरटोनिक होते हैं, बस ये याद हो जाएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर हाफ नॉर्मल सलाइन पूछा है इसने, तो सबसे पहले आते हैं दोस्तों आइसोटोनिक। बस आपको इनके लिस्ट बना ली है, वो आपको अगर वो लिस्ट याद हो जाती है तो बहुत है आपके लिए। तो तीन फ्लूइड हो गए, एक आइसोटोनिक हो गए आइसोटोनिक, दूसरे हाइपोटोनिक हो गए हाइपोटोनिक, और तीसरे हो गए दोस्तों आपके हाइपरटोनिक हाइपरटोनिक। देखो आइसोटोनिक का मतलब भाई जो हमारे जो ब्लड है जो उसकी जो ऑस्मोलरिटी है लगभग उसके बराबर दो सौ पचहत्तर दो सौ पचानवे करीब होता है, तो उसके आसपास वाले फ्लूइड क्या कहलाते हैं दोस्तों आपके आइसोटोनिक कहलाते हैं। ऐसे तो नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसे तो नॉर्मल सलाइन जो होता है उसकी भी तीन सौ आठ होती है। ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल है सबसे important normal saline. Normal saline में कौन सा zero point nine percent, zero point nine percent normal saline. ठीक है, तो जीरो पॉइंट नाइन परसेंट जो नॉर्मल सलाइन जो होती है ना दोस्तों वो। अब हम का, आप आपके लिए क्वेश्चन है मेरा, बताओ एक लीटर के अंदर कितने ग्राम नमक डालोगे आप नॉर्मल सलाइन बनाने के लिए? एक लीटर के अंदर, आज का क्वेश्चन है ये, आप मुझे बताओ कि एक लीटर के अंदर कितने ग्राम नमक डालकर आप नॉर्मल सलाइन बनाओगे। ध्यान रखना जीरो पॉइंट नाइन परसेंट है ये। ठीक है, तो नॉर्मल सलाइन क्या होता है दोस्तों, आइसोटोनिक होता है, और कौन सा है जीरो पॉइंट नाइन है। एक इसकी ऑस्मोलरिटी भी याद रख लेना, इसमें दो चीजें होती है, एक सोडियम होता है, एक क्लोराइड होता है। तो सोडियम की भी एक सौ चौवन होती है, क्लोराइड की एक सौ चौवन होती है, तो लगभग कितनी होगी इसकी ऑस्मोलरिटी जो होती है वो लगभग कितनी होती है, तीन सौ आठ होती है। ठीक है, तीन सौ आठ मिली ऑस्मोल पर लीटर होती है इसकी ऑस्मोलरिटी, तीन सौ आठ। सोडियम की भी एक सौ चौवन और क्लोराइड की भी एक सौ चौवन होती है। तो एक तो सोडियम याद रख लो, सॉरी नॉर्मल सलाइन याद रख लो, याद रखना जीरो पॉइंट नाइन परसेंट बोल रहा हूँ, ये जरूर ध्यान रखना। दूसरा आपको याद रखना है दोस्तों फाइव परसेंट डेक्सट्रोज, एक आर एल याद रख लो, पहले आर एल लिख लो चलो। दूसरा हो गया दोस्तों आपका आर एल, ठीक है, रिंगर लैक्टेट, अभी इसकी बात करेंगे हम। तीसरा क्या है, five percent dextrose in water, five percent dextrose in वाटर। अब दोस्तों ये है ना, इसको हम बोलते हैं फिजियोलॉजिकल हाइपोटोनिक। उसका क्या रीजन है? तो एक्चुअली में दोस्तों हम ब्लड के अंदर क्या डालेंगे, फाइव परसेंट डेक्सट्रोज इन वाटर डालेंगे। इसके ब्लड में हमने फाइव परसेंट डेक्सट्रोज इन वाटर क्या कर दिया, हमने इंजेक्ट कर दिया। लेकिन थोड़ी देर बाद में क्या होगा, डेक्सट्रोज का तो यूज हो जाएगा। डेक्सट्रोज का यूज होते ही जो फ्लूइड आइसोटोनिक था वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा दोस्तों, हाइपोटोनिक हो जाएगा। क्यों, वाटर वाटर बच जाएगा भाई। वाटर से तो हमारी ऑस्मोलिटी ज्यादा है ना, वाटर में तो आयन नहीं होते ना, हमारे तो आयन है, आयन के कारण ऑस्मोलिटी है हमारे ब्लड की। लेकिन डेक्सट्रोज को जब दिया, जब तो कैसा था, तो आइसोटोनिक था, फाइव परसेंट डेक्सट्रोज इन वाटर को दिया, लेकिन देने के बाद में वो क्या हो गया दोस्तों, हाइपोटोनिक हो गया। क्यों? क्योंकि डेक्सट्रोज बॉडी ने यूज कर लिया। तो ये फिजियोलॉजिकल हाइपोटोनिक कहलाता है ये, ठीक है। This is physiological, physiologic hypotonic, ठीक है, क्या कहलाता है, फिजियोलॉजिक हाइपोटोनिक कहलाता है। दूसरा क्वेश्चन ये आता है दोस्तों कि एक लीटर के अंदर कितने ग्राम डेक्सट्रोज होगा अगर फाइव परसेंट है तो, बताओ। फाइव परसेंट है तो एक लीटर के अंदर कितने ग्राम डेक्सट्रोज होता है? तो वहाँ पर दोनों के आंसर एक जैसे निकलेंगे। One zero point nine percent के हिसाब से अगर आपने निकाल लिया ना, तो आप यहाँ पर फाइव परसेंट के हिसाब से भी निकाल लोगे। फाइव परसेंट के हिसाब से भी आपको ना दिक्कत नहीं आएगी, अगर आपने ये सही से निकाला है ना तो आपको बिल्कुल भी इसमें दिक्कत नहीं आने वाली है। लेकिन अगर आपने फाइव परसेंट के हिसाब से गलत निकाल लिया तो उसमें भी आपको दिक्कत आने वाली है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट जो है दोस्तों वो आता है आपका five percent dextrose in five percent dextrose in one upon four normal saline, ठीक है। पूरी नॉर्मल सलाइन नहीं दे रहा हूं मैं यहाँ पे, ध्यान रखना, जीरो पॉइंट नाइन नहीं है, वन अपॉन फोर है। और वन अपॉन फोर कितनी होती है, तो जीरो पॉइंट टू टू फाइव होती है। कैसे निकाल के देख लो, zero point two two five percent होती है। आप खुद निकाल के देख लो कि भाई जीरो पॉइंट जो नाइन है ना, वन अपॉन फोर है, तो जीरो पॉइंट नाइन में फोर का क्या दे दो, इसको डिवाइड कर दो, इसको जीरो पॉइंट नाइन फोर का डिवाइड करोगे तो zero point two two four आएगा। देख लो नाइन में फोर करके देख लो, चार दूनी आठ, एक जीरो, ठीक है, सॉरी यार यहाँ जीरो क्यों लगा रहा हूँ अभी, यहाँ जीरो लगा लो, ठीक है, चार दूनी आठ, इतने दो जीरो हो गया ना, और पॉइंट था यहाँ पे तो पॉइंट लगाओगे तो zero point two two five हो गया। इस प्रकार से आप निकाल सकते हो। तो इसको हम बोलते हैं one upon four normal saline, मतलब कि जितना नॉर्मल सलाइन के अंदर जो एन ए सी एल आता है ना उसका चौथा पार्ट है, ये चौथा पार्ट ही हो गया। नॉर्मल सलाइन में जीरो पॉइंट नाइन आ रहा था, जीरो पॉइंट नाइन में हमने चार से डिवाइड किया, जीरो पॉइंट टू टू फाइव आ गया। तो ये भी five percent dextrose in one upon four normal saline है, ये भी किसकी तरह काम करते हैं, फिजियोलॉजिक हाइपोटोनिक की तरह काम करता है दोस्तों। ये भी किसकी तरह काम करता है, फिजियोलॉजिकल वाले की तरह ही ये भी काम करता है, ठीक है। तो ये चारों फ्लूइड आप याद रख लेना थोड़ा सा।
एन एस आर एल, ठीक है, एन एस याद रख लेना, आर एल याद रख लेना, five percent dextrose in water and five percent dextrose in one point four normal saline, ठीक है, one point four normal saline. थोड़ा सा आर एल को देख लो आप, जो आर एल है ना दोस्तों, आर एल को हार्टमान सॉल्यूशन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, शायद मेरे को लगता नहीं है बताने की जरूरत है, तो इसे हार्टमान सॉल्यूशन भी कहते हैं, पहली चीज। दूसरा क्वेश्चन आरएल से क्या बनेगा कि आरएल की ऑस्मोलरिटी कितनी होती है, तो दो सौ तिहत्तर होती है लगभग मिली ऑस्मोल पर लीटर क्या होती है दोस्तों इसकी ऑस्मोलरिटी होती है। तो लगभग दो सौ तिहत्तर मिली ऑस्मोल पर लीटर इसकी क्या होती है दोस्तों, ऑस्मोलरिटी होती है। एक जो क्वेश्चन आता है ना आरएल का, वो ये आता है दोस्तों कि जो आरएल जो होता है उसके अंदर क्या क्या चीजें पाई जाती हैं। तो भाई आरएल के अंदर पाई जाती है सोडियम, ठीक है, आरएल के अंदर पाया जाता है पोटेशियम, आरएल के अंदर पाया जाता है कैल्शियम, आरएल के अंदर पाया जाता है क्लोराइड और आरएल के अंदर पाया जाता है दोस्तों लैक्टेट। अब लैक्टेट जिसमें पाया जाएगा तो लैक्टेट का मेटाबॉलिज्म भी चाहिए और मेटाबॉलिज्म भी चाहिए और बॉडी से बाहर भी निकलना चाहिए मान लो। तो दोस्तों इसी दोनों कारण से क्या होगा, और एक आरएल के अंदर पोटेशियम भी है और हमने पहले पढ़ा है रीनल फेलियर के अंदर क्या होता है, हाइपरकैलेमिया होता है, पढ़ा है हमने। तो दोस्तों इसी कारण से ध्यान रखना है कि जो आरएल है ना वो कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है किसके अंदर, एक तो लीवर की जो डिजीजेज आप पूछा आपसे तो लीवर डिजीजेज के अंदर भी ध्यान रखना, और एक आप इसमें किस किसका याद रखना है दोस्तों, रीनल हाइपरकैलेमिया। हाइपरकैलेमिया में भी क्यों, इसके अंदर पोटेशियम है तो इस कारण ये नहीं होगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपसे सीधा पूछे कि भाई ये तो चलो चार पांच चीजें पाई गई हैं, सीधी फॉर्म में किस किस में पाया जाता है, तो सिंपल याद है, देखो सोडियम है तो सोडियम के साथ क्लोराइड कर दो, पोटेशियम है तो पोटेशियम के साथ क्लोराइड कर दो, कैल्शियम है तो कैल्शियम के साथ क्लोराइड कर दो, और सोडियम के साथ क्या कर दो दोस्तों, लैक्टेट कर दो, ठीक है, सोडियम लैक्टेट, एक होता है सोडियम लैक्टेट, ठीक है। इनका लेवल है ना, कुछ बच्चे याद कर लेते हैं लेकिन मुझे लगता नहीं दोस्तों कोई भी काम का है याद करने का, ठीक है। कुछ बच्चे इस डिटेल में पढ़ लेते हैं कि सर इसका जीरो पॉइंट सिक्स जीरो होता है, ठीक है, zero point six zero gram होता है जो सोडियम क्लोराइड है, पोटेशियम जो क्लोराइड है वो zero point zero four sorry zero zero four gram होता है, ये zero point zero two gram होता है, और सोडियम जो लैक्टेट होता है वो zero point three two gram होता है। लेकिन मुझे लगता है कि इतना पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, आप पढ़ोगे बिना बात परेशान होगे, आपको याद करने की कोई इसमें ज़रूरत है भी नहीं है ना। तो सिर्फ आप अगर याद रखना चाहो तो ये चीज़ें याद रख लेना कि इसके अंदर पाई क्या क्या चीज़ें जाती हैं, ठीक है। तो पोटेशियम पाया जाता है जिसके कारण से लीवर डिजीज और रीनल और हाइपरकैलेमिया के अंदर हम इसको क्या करते हैं दोस्तों, अवॉइड करने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रख लेना इसका बस, और तो बाकी चीज़ें करोगे तो काम चल जाएगा आपका, ठीक है। इसको सेट कर देता हूँ एक मिनट।
ठीक है, ये आपका पहला फ्लूइड हो गया। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट, वापस से बैक लाता हूं आपको मैं। ठीक है, आइसोटोनिक हो गया था हमारा, अब एक हाइपोटोनिक आ गया दोस्तों, एक क्या आ गया आपका हाइपरटोनिक हो गया। तो हाइपोटोनिक हो गया जो चीज, तो सिंपल सी बात क्या है दोस्तों, हाइपोटोनिक की क्या विशेषता है भाई? हाइपोटोनिक है तो ब्लड से क्या होगा, कम होगा, सिंपल सी बात है। अब सोचो कि ब्लड से अगर ऑस्मोलैरिटी क्या है दोस्तों, कम है, तो मैंने बताया कि भाई 0.9% नॉर्मल सलाइन है, 0.9 से कम कर लो, जितने भी 0.9 से कम होंगी दोस्तों वो सारी किस में आ जाएंगी, हाइपोटोनिक में आ जाएंगी, चाहे वो कितनी हो, हाफ नॉर्मल सलाइन हो, हाफ नॉर्मल सलाइन। अब हाफ नॉर्मल सलाइन निकाल रटने की जरूरत नहीं है भाई, 0.9 क्या है, पूरी नॉर्मल सलाइन है, तो हाफ कितनी हो जाएगी दोस्तों, 0.45, तो ये ऐसे भी पूछ सकता है, 0.45% पूछ सकता है। 1 अपॉन थर्ड नॉर्मल सलाइन, ठीक है, 1 अपॉन थर्ड नॉर्मल सलाइन निकाल लेना कितना आएगा, शायद 0.33 आएगा, ठीक है, निकाल के देख लेना। 1 upon four normal saline, normal saline से कम होना 1/4 नॉर्मल सलाइन कितना होगा, अभी निकाला था हमने 0.225% नॉर्मल सलाइन, 225। तो ये सारे क्या होंगे दोस्तों आपके, हाइपोटोनिक होंगे। क्यों होंगे हाइपोटोनिक भाई? ये इसलिए होंगे हाइपोटोनिक क्योंकि ब्लड से इनकी जो ऑस्मोलरिटी है वो क्या होगी, कम होगी। ब्लड से इनकी ऑस्मोलरिटी क्या होगी दोस्तों, कम होगी, इसलिए क्या होंगे, हाइपोटोनिक होंगे। इसके बाद में हम देखते हैं दोस्तों हाइपरटोनिक। भाई हाइपरटोनिक में क्या होंगे, तो 0.9% से अगर नॉर्मल सलाइन ज्यादा दे रखी हो ना तो सब हाइपरटोनिक में कर देना। 0.9% से अगर नॉर्मल सलाइन से ज्यादा दे रखी ना सब हाइपरटोनिक में करोगे आप, चाहे 1% दो, दो दो, तीन दो, चार दो, पांच दो, छह दो, सात दो, दस दो, कितना भी दो, ठीक है। तो मेनली जैसे 3%, 5% और 10% नॉर्मल सलाइन, 3%, 5% और 10% नॉर्मल सलाइन। इसके अलावा ठीक है, हाइपरटोनिक लिख रहे हैं, एक बार इधर लिख देता हूं मैं। इसके अलावा दोस्तों 5% डेक्सट्रोज इन, वहां पर हमने क्या पढ़ा था, 5% डेक्सट्रोज इन वाटर एक तो, और दूसरा क्या पढ़ा था, 5% dextrose in 1/4 normal saline. लेकिन यहां पर ध्यान रखना, अगर आता है 5% डेक्सट्रोज, डी फॉर डेक्सट्रोज याद रख लेना आप, ठीक है, इन 0.9% नॉर्मल सलाइन आ जाए, या फिर 5% dextrose in 0.45% normal saline आ जाए, ठीक है, दोनों ही कंडीशन के अंदर क्या होंगे दोस्तों, ये दोनों ही कंडीशन के अंदर हाइपरटोनिक होंगे ये। वहां पर फाइव परसेंट डेक्सट्रोज इन वाटर पड़ा था, ध्यान रखना टेन परसेंट डेक्सट्रोज इन वाटर आ जाए, कितना आ जाए, टेन परसेंट डेक्सट्रोज इन वाटर आ जाए दोस्तों, वो भी क्या होगा आपका, हाइपरटोनिक होगा। या फिर five percent dextrose in zero point four five percent normal saline आ जाए, ठीक है, five percent dextrose in zero point four five percent normal saline आ जाए, नहीं हो गया, नहीं तो सॉरी ये हो गया। अब आप एक चीज देख सकते हो, five percent dextrose in R L बोल रहा था मैं, five percent dextrose in R L, five percent dextrose in R L आ जाए। तो ये सारे कंडीशन ध्यान रख लेना थोड़ा, बस आपको तो उधर वाला याद रखना है भाई। ये देखो बीच वाले तो वैसे भी याद करने में कुछ है ही नहीं, one upon four, one upon three, one upon four, ये तो कुछ करना ही नहीं है। या तो आपको सिर्फ क्या करना है, दो याद रखने हैं, क्या, फाइव परसेंट डेक्सट्रोज इन वाटर और five percent dextrose in one upon four normal saline. इसके अलावा कोई सा भी हो, five percent dextrose in zero point nine percent normal saline हो, five percent dextrose in zero point four five percent normal saline हो, five percent dextrose in G R L हो, तो सारे किधर आएंगे, इधर हाइपरटोनिक में अंदर आ जाएंगे, ठीक है। और टेन परसेंट डेक्सट्रोज इन वाटर है यहाँ पर, ये भी इसमें आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप इन फ्लूइड को क्या कर सकते हो दोस्तों, याद कर सकते हो। अब हमारे क्वेश्चन पे आते हैं हम एक बार, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन क्या है कि भाई एक नर्स है वो एडमिनिस्टर करती है आईवी सॉल्यूशन जो कि zero point four five percent normal saline है, तो ये क्या होगा दोस्तों, ये हाइपोटोनिक होगा। मैंने आपको बताया था कि एक से अगर कम है, <coughs> सॉरी जीरो पॉइंट नाइन से अगर कम है तो सब क्या होंगे, हाइपोटोनिक होंगे, तो ये हाइपोटोनिक हो गया, ठीक है। आइसोटोनिक हमने पढ़ लिया, या आइसोमेरिक कोई होता नहीं है, और हाइपरटोनिक मैंने आपको बता दिया। तो बस इन से एक लाइन लिख ली है इसमें, तो लिख लो जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट, थोड़ा सा मैं कभी कभी उधर लिख देता हूँ, उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ, धीरे धीरे एक दो क्लासेस के अंदर मुझे आदत पड़ जाएगी, पर मैं मेरे पीछे लिख देता हूँ ना। Zero point four five percent normal saline hypotonic, hypotonic IV fluid होता है। <coughs> मेरी थोड़ी सी खांसी की प्रॉब्लम है दोस्तों, माफ़ी चाहता हूँ आप लोगों से, इसलिए मैं, मुझे कभी-कभी क्लासेस लेने में भी थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। आप लोग सोचते हो कि सर क्लासेस नहीं लेते हो, क्लास नहीं लेते हो, बट मेन मेरी दिक्कत यही है कि मेरे प्रॉब्लम है, है ना, तो मेरी दिक्कत हो जाती है उससे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं आप, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आपको बहुत अच्छी नॉलेज देके जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what clinical finding does a nurse anticipate when admitting a client with an extra cellular fluid volume excess. ठीक है दोस्तों, क्या है, Extra cellular fluid volume excess अगर किसी भी क्लाइंट के अंदर हो, extra cellular fluid volume excess अगर किसी भी क्लाइंट के अंदर होता है तो क्या क्या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन दिखाई देंगे। बात करते हैं पूरा ही extra cellular fluid volume excess की, सिर्फ इसी की क्यों बात करें तो पूरा extra cellular fluid volume excess देखते हैं हम, ठीक है। Extra cellular fluid volume excess. अब आप एक बात बताओ मुझे, extra cellular fluid volume excess उसका मीनिंग क्या होगा भाई? Extra cellular fluid volume excess उसका मीनिंग ये हुआ कि हमारी बॉडी की जो नीड है, बॉडी की फ्लूइड की जो नीड है, जो जरूरत है, उससे ज्यादा अगर हमारी बॉडी के अंदर क्या हो रहा है दोस्तों, फ्लूइड हो रहा है, तो उसे हम किस नाम से जानेंगे? Extra cellular fluid volume excess के नाम से हम उसे जानेंगे। भाई हमारी बॉडी की डिमांड है और उससे क्या हो रहा है दोस्तों, वो ज्यादा हो रहा है, तो ये क्या कहलाएगा, extra cellular fluid volume excess कहलाएगा। एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड वॉल्यूम जो एक्सेस है दोस्तों वो तीन प्रकार का होता है, ठीक है। Extra cellular fluid volume excess कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का होता है। चलो नेक्स्ट पेज ले लेता हूं। Extra cellular fluid volume excess, ठीक है, मैं पूरा नहीं लिख रहा, आप इसको समझ जाना। Extra cellular fluid volume excess तीन प्रकार का होता है। एक होता है दोस्तों हाइपरटोनिक, हाइपरटोनिक, एक होता है आपका आइसोटोनिक, आइसोटोनिक, और तीसरा जो होता है दोस्तों वो आपका होता है हाइपोटोनिक। देखो इससे ज्यादा डिटेल में कुछ नहीं हो सकता, मैं चाहूँ तो आपको सीधा लिखा देता, और ये क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल है, बट मैं फिर भी चाहता हूँ आपको थोड़ी सी नॉलेज हो, आपको पता लगे। तीनों के अंदर ध्यान रखना कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड तो बढ़े ही बढ़ेगा, इसमें भी एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड बढ़ेगा, इसमें भी एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड बढ़ेगा, और इसमें भी एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड क्या होगा, इंक्रीज होगा। नेक्स्ट आपको क्या याद रखना है, इंट्रा सेलुलर फ्लूइड याद रखना है। इसके अंदर दोस्तों एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड बढ़ा, इसमें भी बढ़ा और इसमें भी बढ़ा, लेकिन यहाँ पर इंट्रा सेलुलर जो फ्लूइड होगा वो क्या होगा, नॉर्मल होगा। सेल के अंदर जो फ्लूइड होगा वो क्या होगा, नॉर्मल होगा। लेकिन इन दोनों के अंदर बाकी के जो दोनों है दोस्तों इनमें क्या होगा, नॉर्मल नहीं होगा, इसमें और इसमें नॉर्मल नहीं होगा। तो याद रखना फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस में अगर हाइपर दे रखा है तो कम होगा और अगर हाइपो दे रखा है तो ज्यादा होगा। तो हाइपरटोनिक है तो इंट्रासेलुलर फ्लूइड वॉल्यूम क्या होगा, कम होगा। देखो ये तो याद ही करने की जरूरत नहीं है, तो तीनों में सेम है। तो यहां पर इंट्रासेलुलर फ्लूइड वॉल्यूम क्या होगा दोस्तों, कम हो जाएगा। इंट्रासेलुलर फ्लूइड वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और यहां पर इंट्रासेलुलर जो फ्लूइड वॉल्यूम है ना दोस्तों वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। इंट्रासेलुलर फ्लूइड वॉल्यूम क्या हो जाती है दोस्तों, इंक्रीज हो जाती है। क्यों इंक्रीज हो जाती है भाई?
क्यों इंक्रीज हो जाती है सोचो एक बार आप। भाई हाइपरटोनिक हुआ तो आयन क्या हुए दोस्तों, ज्यादा हुए। जब हाइपरटोनिक था, देखो ये बाद में बनती है ये कंडीशन, ठीक है। शुरू में मान लो कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड वॉल्यूम बढ़ा, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड वॉल्यूम क्या हुआ, इंक्रीज हुआ, और इसके अंदर दोस्तों क्या हुए, आयन भी बहुत ज्यादा हो गए, आयन क्या हो गए, ज्यादा हो गए। अब इस आयन को ज्यादा को बैलेंस करने के लिए वाटर चाहिए। ये वाटर कहां से आएगा दोस्तों, सेल से आएगा। ये वाटर कहां से आएगा, सेल से आएगा। सेल से जब ये वाटर आएगा तो किस में आएगा, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में आएगा। क्यों आया, क्योंकि हाइपरटोनिक था, आयन ज्यादा थे, वाटर भी ज्यादा था, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड तो ज्यादा है ही, लेकिन साथ में आयन भी ज्यादा थे, वाटर भी ज्यादा था और आयन भी ज्यादा थे। इसको बैलेंस करने के लिए भाई इस आयन, आयन को किससे कम किया जाएगा, वाटर से। अब वाटर कहां से आएगा, सेल से। सेल से वाटर आएगा, सेल से अगर वाटर आएगा तो सेल के अंदर वाटर क्या होगा, कम होगा। सॉरी, सेल के अंदर वाटर क्या होगा, कम होगा। और सेल के अंदर वाटर कम होगा तो इंट्रासेलुलर फ्लूइड क्या होगा दोस्तों, कम होगा। ठीक है, ये सेल है, ये इधर कोई नई चीज नहीं है सेल से। ठीक है, हो गया नहीं हुआ, हो गया। आ जाओ इधर, इधर तो नॉर्मल है तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा सेल के ऊपर, तो सेल पे नॉर्मल है। इधर देखो हाइपोटोनिक में क्या होगा भाई, हाइपोटोनिक है, सोचो कि ये ब्लड वेसल है, इसके अंदर आयन क्या है दोस्तों, कम है, और यहां वाटर है। तो दोस्तों आयन कम है मतलब हाइपोटोनिक है, ठीक है, और वाटर क्या है, ज्यादा है। तो ये वाटर यहां से कहां करेगा, मूव करेगा, क्योंकि आयन तो बहुत कम है, वाटर ज्यादा है। अब वाटर मूव करेगा यहाँ पे, यहां पर क्या हो रहा था, उल्टा हो रहा था। अब वाटर यहां से जाएगा तो कहां जाएगा, सेल के पास जाएगा। तो सेल के पास जाएगा तो इंट्रासेलुलर जो फ्लूइड वॉल्यूम है दोस्तों क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो ध्यान रख लेना, ये तो मैंने आपको कंसेप्ट समझा दिया और इधर मैंने आपको ट्रिक भी समझा दी कि हाइपर होगा तो आईसीएफ कम होगा और हाइपो होगा तो आईसीएफ क्या होगा, ज्यादा होगा। बस इससे ज्यादा मैं आपको नहीं बता सकता, ये आपकी ट्रिक है, इसको आप इससे याद भी रख सकते हो। अब हम आ जाते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन पे, जो कि इसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है ना ज्यादा टफ नहीं है। ठीक है, अब हम किस पे आ जाते हैं, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन पे आ जाते हैं। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन बस सिंपल सी बात है, देखो हार्ट है, हार्ट पे क्या फर्क पड़ेगा भाई, अरे भाई सीधी सी बात है कि भाई फ्लूइड बढ़ा, ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड बढ़ा, ब्लड बढ़ा, ब्लड का प्रेशर बढ़ा, ब्लड का प्रेशर बढ़ा, बीपी बढ़ा, ब्लड का प्रेशर, ब्लड बढ़ा, पल्स के अंदर बढ़ा। ठीक है, पल्स के अंदर ब्लड ज्यादा बढ़ा तो पल्स कैसे फील होगी दोस्तों आपको, बाउंडिंग पल्स फील होगी। कैसी पल्स फील होगी, बाउंडिंग पल्स क्या होगी दोस्तों आपको फील होगी, पल्स होगी फील बाउंडी। ठीक है, बाउंडिंग पल्स क्या होगी, फील होगी। अगर ब्लड ज्यादा गया है तो वेन वापस भी ज्यादा लेके आएंगी, तो जो ने, जो वेन जो है ना दोस्तों ये क्या हो जाती है, फूल जाती हैं। क्या बोलते हैं, distended, distended neck and hand vein, distended neck and hand vein, ठीक है, सीवीपी भी बढ़ सकता है, सेंट्रल वेनस प्रेशर जो है दोस्तों <coughs> वो भी क्या हो सकता है, इंक्रीज हो सकता है, तो सीवीपी भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो ये हार्ट से रिलेटेड आ गया, इससे ज्यादा और नहीं याद रखना। इसके बाद है लंग्स। लंग्स के अंदर फ्लूइड जब बढ़ता है ना तो सबसे पहली चीज ध्यान रखना कि लंग्स के अंदर फ्लूइड के कारण साउंड सुनाई देती है, जिसे हम क्या बोलते हैं दोस्तों, क्रैकल से साउंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्रैकल साउंड। ध्यान रखना पल्स रेट भी बढ़ेगी। ठीक है, जब हार्ट के ऊपर प्रेशर पड़ेगा कि भाई इस ब्लड को बाहर निकालना है तो पल्स रेट भी क्या हो जाती है दोस्तों, इंक्रीज हो जाती है। आगे पहुंचाना है तो पल्स रेट भी इंक्रीज हो जाती है। क्रैकल से साउंड सुनाई देती है, लंग्स से क्या साउंड सुनाई देंगी दोस्तों, क्रैकल साउंड सुनाई देंगी। रेस्पिरेटरी रेट क्या होगी, इंक्रीज होगी, इसको तो इंक्रीज होना ही है, ये तो कम होगी नहीं। ठीक है, फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस हो, डेफिसिट हो, इसको तो क्या करना है, अपना काम करना है, ये तो इंक्रीज होगी। इसके अलावा भाई जब लंग्स के अंदर भी फ्लूइड ज्यादा होगा तो भाई पेशेंट को डिज्निया होगा और रेस्पिरेशन वो ज्यादा नहीं कर पाएगा तेज, तो कैसा होगा दोस्तों, सेलो रेस्पिरेशन होगा। तो रेस्पिरेशन भी क्या हो जाएगा, सेलो हो जाएगा, तो सेलो रेस्पिरेशन भी हो जाएगा। तो ये सब भी देखने को मिलेंगे। अब आपके मसल्स जो हैं वो तो कहीं जाने से रही, तो मसल्स पे भी देख लेते हैं। तो अब मसल्स पे आ जाओ, तो न्यूरोमस्कुलर, न्यूरोमस्कुलर भाई फ्लूइड से मसल्स पे भी बहुत फर्क पड़ेगा। मसल्स पे क्या फर्क पड़ेगा दोस्तों कि जो मसल्स हैं उनकी वीकनेस होगी, तो वही स्केलेटल मसल्स वीकनेस होगी, मसल वीकनेस, वीकनेस। ठीक है, नर्व पे के ऊपर भी फर्क पड़ेगा, तो नर्व के ऊपर फर्क पड़ेगा तो दो चीजें आएंगी उसके कारण, फ्लूइड के ज्यादा होने के कारण नर्व पे भी फर्क पड़ता है, हेडेक और विजुअल डिस्टर्बेंसेज, <coughs> सॉरी हेडेक और विजुअल डिस्टर्बेंसेज दिखाई देगा, हेडेक होगा और विजुअल डिस्टर्बेंसेज होगा। और ज्यादा होगा तो जो कॉन्शियस लेवल है वो भी होगा, लॉस हो सकता है, तो अल्टर्ड लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस हो सकता है, अल्टर्ड लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस भी देखने को मिल सकता है। ठीक है, अल्टर्ड लेवल कॉन्शियसनेस। और एक लास्ट आप याद रखना चाहो तो याद रख लेना, पैरास्थीसिया भी देखने को मिल सकता है। ठीक है, पैरास्थीसिया, नमनेस एंड टिंगलिंग भी देखने को मिल सकता है। तो ये सारे साइन क्या होते हैं दोस्तों इसके अंदर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट आता है आपका जीआई ट्रैक्ट। अब मैं यहाँ जीआई ट्रैक्ट मुझे लगता नहीं कि आपको बताना चाहिए। ठीक है, जीआई ट्रैक्ट जो है ना, मैंने आपको बताया था कि दो ही ऐसी चीजें हैं दोस्तों जहां पर फ्लूइड और पोटेशियम जो चीजें बढ़ती हैं तो ये मोटिलिटी बढ़ती है। तो फ्लूइड आ गया, फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस है तो फ्लूइड आ गया, तो फ्लूइड आ गया तो दोस्तों ध्यान रखना कि फ्लूइड आ गया तो मोटिलिटी इंक्रीज होगी, और अगर मोटिलिटी इंक्रीज होगी तो पेशेंट के अंदर क्या होगा दोस्तों, डायरिया होगा। क्या होगा, डायरिया होगा। अब एक चीज और बता देता हूं आपको, ये जो मैंने तीनों टाइप बताए हैं ना, इनमें ध्यान रखना कि जो आइसोटोनिक है ना उसे हम हाइपरवोलेमिया के नाम से जानते हैं।
जो सिर्फ और सिर्फ हाइपरवोलेमिया वर्ड यूज करते हो ना आप, उसका मतलब क्या होता है कि भाई एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड बढ़ा हुआ है और इंट्रा सेलुलर फ्लूइड क्या है दोस्तों, नॉर्मल है। तो इसे हम किस नाम से जानते हैं दोस्तों, हाइपरवोलेमिया के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसे हम किस नाम जानते हैं, हाइपरवोलेमिया के नाम से, ठीक है। अब फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस हुआ तो इसका मैनेजमेंट क्या करोगे? अरे भाई मैनेजमेंट के अंदर कुछ ज्यादा नहीं पढ़ना है, बस ये ध्यान रखना, एक तो आपको पेशेंट को वेट का सबसे ज्यादा ध्यान वेट पे रखना है, वेट बहुत ज्यादा मॉनिटरिंग बहुत जरूरी है। और एक डायूरेटिक्स देंगे पेशेंट को, क्या देंगे दोस्तों, डायूरेटिक्स देंगे। हाँ चलो, एक्सेस फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस का अगर मैं आपको रीजन पूछूं कि इसके क्या क्या रीजन हो सकते हैं, तो कोजेज बताओ आप क्या क्या हो सकते हैं ना। कोजेज नहीं पढ़े हमने, कहीं भी पढ़ लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आप लोग तो रिवाइज कर रहे हो ना मेरे साथ। कोजेज क्या क्या हो सकते हैं दोस्तों, सोचो कि फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस के क्या क्या कोजेज हो सकते हैं, क्या क्या कारण हो सकते हैं कि भाई पर्सन के अंदर जो फ्लूइड वॉल्यूम है ना दोस्तों वो ज्यादा हो जाएगी। तो दो तो सबको ही पता है, एक तो दोस्तों रीनल फेलियर, कि अगर पेशेंट के अंदर क्या हुआ, रीनल फेलियर हुआ, ठीक है, तो सिंपल सी बात है दोस्तों, रीनल फेलियर होगा तो किडनी फेल होगी, किडनी बाहर फ्लूइड को निकाल नहीं पाएँगी, तो ये देखने को मिले ही मिलेगा, तो रीनल फेलियर देखने को मिलेगा। एक दोस्तों क्या, किडनी फेलियर, सॉरी वो हार्ट फेलियर, कार्डियक फेलियर, एक क्या देखने को मिलेगा दोस्तों, कार्डियक फेलियर, भाई कार्डियक फेलियर से भी होगा। एक दोस्तों कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, भाई कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो है वो क्या काम करवाती हैं, सोडियम का रिटेंशन करवाती हैं और पोटेशियम का एक्सक्रीशन करवाती हैं। सोडियम का रिटेंशन होगा तो साथ में किसका रिटेंशन होगा दोस्तों, वाटर का भी रिटेंशन होगा, तो उसके कारण भी होगा, तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड के कारण। इसके अलावा दोस्तों एक्सेसिव, एक्सेसिव सोडियम इंजेक्शन, अगर आपने ज्यादा मात्रा में दोस्तों क्या ले लिया, सोडियम ले लिया, तो सोडियम वही वाटर का रिटेंशन करवाएगा, बॉडी के अंदर क्या होगा दोस्तों, रिटेंशन होगा, उससे भी क्या होगा दोस्तों, ये देखने को मिलेगा। S I A D H, syndrome of inappropriate antidiuretic hormone. Anti diuretic मतलब कि जो डायूरेसिस को रोके, यूरिन को रोके, और इनअप्रोप्रिएट का मतलब इंक्रीज हो जाए। एंटी डायूरेटिक हार्मोन बढ़ा तो यूरिन नहीं होगा, यूरिन नहीं होगा तो वाटर बॉडी से बाहर नहीं जाएगा, और बॉडी से वाटर बाहर नहीं गया दोस्तों तो उसके कारण भी होगा, ठीक है। ये सारी चीजें है ना कंसेप्ट में है, आपको सब समझ में आ जाएँगे, कोई याद करने में आपको दिक्कत नहीं होगी। एक जैसे दे रखा है NCLEX के अंदर भाई अनकंट्रोल्ड आईवी थेरेपी, भाई ये याद करने की थोड़ी ज्यादा फ्लूइड चढ़ाओगे तो होगा ही ना, तो अनकंट्रोल्ड आईवी थेरेपी तो कोई ऐसा रीजन है नहीं, फिर भी कोई बच्चा लिखना चाहे तो लिख लो, uncontrolled IV therapy, uncontrolled IV therapy. एक और लिख लो last, sodium bicarbonate.
I didn't understand that.
लास्ट याद रखो सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3। एक्चुअली में दोस्तों जब सोडियम बाइकार्बोनेट देते हैं ना तो किडनी जो है ना वो वाटर का क्या करवाती है, रिटेंशन करवाती है। साथ में सोडियम बाइकार्बोनेट देने से एल्कलोसिस होगा और एल्कलोसिस होने के कारण यूरिन आउटपुट भी क्या हो जाता है, थोड़ा कम हो जाता है। तो उस दोनों ही कारण से क्या होगा दोस्तों, बॉडी के अंदर वाटर क्या होगा, इंक्रीज। तो ये सब रीजन हो गए आपके एक्सेस फ्लूइड वॉल्यूम के। मैनेजमेंट में आप डायूरेटिक दे दो, वो बॉडी से फ्लूइड को जो है दोस्तों क्या करो, बाहर निकाल लो। ठीक है, तो इस प्रकार से आप कर सकते हो। अब हम एक बार इस क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं वापस, सब कुछ पढ़ पढ़ा के। भाई क्लाइंट के अंदर एक्स्ट्रा सेल फ्लूइड वॉल्यूम हो रहा है तो क्या होगा दोस्तों, क्या देखने को मिलेगा। देखो भाई पहला जो ऑप्शन दे रखा है वो क्या दे रखा है कि भाई रैपिड पल्स होगी। चलो मान लिया पल्स रेट इंक्रीज हुई थी, सही बात है, रैपिड पल्स मान लिया। पल्स थ्री डी नहीं होगी दोस्तों, ठीक है, बाउंडिंग पल्स होगी, भरी हुई पल्स होगी, फील होगी, feel pulse, bounding pulse feel होती है, थ्री डी नहीं होती है, गलत दे रखा है। डिस्टेंडेड जुगुलर वेन बिल्कुल सही है, अगर फ्लूइड ज्यादा हो गया दोस्तों तो जो वेन है वो क्या हो जाएंगे, डिस्टेंडेड हो जाएंगे, तो डिस्टेंडेड जुगुलर वेन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्या दे रखा है, एलिवेटेड हीमेटोक्रिट लेवल, कि भाई हीमेटोक्रिट का जो लेवल है ना दोस्तों वो क्या हो जाएगा आपका, एलिवेटेड हो जाएगा। गलत कैसे, देखो हीमेटोक्रिट होता क्या है, पैक्ड सेल वॉल्यूम, मतलब आरबीसी की परसेंटेज कितनी होती है, ठीक है, ब्लड के अंदर, वही क्या कहलाता है, हीमेटोक्रिट कहलाता है। एग्जाम्पल के रूप में सोचो कि भाई ब्लड जो है पहले एक लीटर था, मैं सिर्फ एग्जाम्पल बता रहा हूं, और आरबीसी जो थी ना दोस्तों उस एक लीटर के अंदर एग्जाम्पल के रूप में मान लो कि कितनी थी, सौ ग्राम थी। मैं सिर्फ एग्जाम्पल समझा रहा हूं आपको, मैं परसेंटेज में तो आपको सबको पता है लगभग बयालीस से और पचास परसेंट के अबाउट रहती है ये, ठीक है, इतनी परसेंटेज क्या रहती है, आरबीसी रहती है, अलग अलग बुक में थोड़ा थोड़ा अलग मिल जाएगा। अब मैं आपको समझा रहा हूँ कि भाई कैसे ये ज्यादा नहीं होगा, एलिवेटेड नहीं होगा, कम होगा, वो समझा रहा हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों एक लीटर के अंदर सौ ग्राम है, तो लगभग अब मैं मानूंगा भाई टेन परसेंट थी, क्या है, टेन परसेंट है, ठीक है। अब मैं सोचूं कि दोस्तों मैंने है ना इस सौ ग्राम को तो नहीं छेड़ा, ये तो अभी भी सौ ग्राम ही है, लेकिन अब वाटर तो बढ़ गया ना फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस में। अब वाटर बढ़ेगा तो मैंने इस एक लीटर वाटर को कर दिया दोस्तों अब कितना, दो लीटर, कितना कर दिया, दो लीटर कर दिया मैंने इसको, दो लीटर कर दिया। लेकिन अब आरबीसी कितनी हो गई दोस्तों, पांच ही परसेंट हो गई, मतलब कि पैक्ड सेल वॉल्यूम क्या हो गई, कम हो गई बढ़ने की जगह। क्यों? क्योंकि फ्लूइड का वॉल्यूम क्या हो गया दोस्तों, बढ़ गया। जैसे कि आपको प्रेगनेंसी के अंदर देखने को भी मिलता है, प्रेगनेंसी के अंदर डाइल्यूशनल एनीमिया देखने को मिलता है, क्योंकि फ्लूइड ज्यादा है वो बढ़ जाता है, उसके कारण ऐसा होता है, इसलिए ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट दे रखा है दोस्तों इंक्रीज्ड सीरम सोडियम लेवल, भाई सेम कंसेप्ट, आप है ना ये कह सकते हो कि भाई बॉडी के अंदर सोडियम ज्यादा होगा, ये हो सकता है, बट सीरम सोडियम लेवल हमेशा कम दिखाएगा, क्यों, डाइल्यूशनल हाइपोनेट्रीमिया देखने को मिलता है, वही रीजन है सेम। पहले सोडियम सौ ग्राम था, अभी भी मान लो सोडियम तो सौ ग्राम ही है, लेकिन वाटर पहले एक लीटर था, अब दो लीटर है, तो परसेंटेज क्या होगी दोस्तों, कम हो गई, तो सीरम सोडियम लेवल वैसे देखने को ज्यादा नहीं मिलेगा। तो इसका राइट जो आंसर होगा दोस्तों क्या होगा, डिस्टेंडेड जुगुलर वेन। तो लिख लो extra cellular fluid volume excess के अंदर Extra cellular fluid volume, extra cellular fluid volume excess में, एक्सेस में distended, distended jugular vein, jugular vein दिखाई देती हैं, दिखाई देती है। मैं अगला क्वेश्चन देखूँगा दोस्तों, अगर ज़्यादा समझाने का नहीं हुआ तो मैं आज समझाऊँगा, नहीं तो फिर कल पढ़ेंगे, क्योंकि फिर बहुत लंबी क्लास हो जाती है यार। चलो ये फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट से रिलेटेड है, मैं कल ही बता दूँगा आपको, है ना, क्योंकि फिर ज़्यादा लंबी क्लास हो जाएगी। अब मैं थोड़ी थोड़ी लंबी लंबी क्लासेस आपके लिए लेके आ जाया करूँगा, कोई टेंशन नहीं है, हम बैठ कर पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज में उनसे भी, और मैं कभी बाहर रहूँ तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आज की जो क्लास थी उसमें जो जो क्वेश्चन देखें एक बार देख लेते हैं हमने। तो ये क्वेश्चन था दोस्तों, एक्स्ट्रा सेलुलर जो फ्लूइड वॉल्यूम है वो एक्सेस होता है तो वेन जो होंगी वो क्या होंगी, डिस्टेंडेड होंगी। ये क्वेश्चन देखा था कि <clears throat> zero point four five percent normal saline क्या होता है, हाइपोटोनिक होता है, ठीक है। फिर एक ये पिगी बैग से रिलेटेड देखा था भाई, मेन चीज़ें जो ग्लव्स है वो पहनो ही गया आप, और कोई भी ड्रग डालने के बाद हमेशा क्या करना चाहिए, बैग को रोटेट करना चाहिए, और स्टेराइल टेक्निक का क्या करेंगे हम यूज करेंगे, ठीक है। इसके बाद में सर्जरी से रिलेटेड था, उसके अंदर क्या पढ़ा था कि जो पोटेशियम का जो लेवल है दोस्तों वो हमें क्या करना चाहिए, मॉनिटर करना चाहिए। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन था दोस्तों वो क्या था कि भाई क्या रीजन होता है, कौन सा सिस्टम काम करता है क्लोज वुंड ड्रेनेज सिस्टम में, तो हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ वाला सिस्टम काम करता है। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन था दोस्तों कि हमें पेशेंट का जो कंसर्न जानना जरूरी होता है कि भाई क्यों एंजाइटी में आ रहा है, और इसमें भी सेम यही था कि हमें क्लाइंट का कंसर्न जानना क्या होता है जरूरी है, ठीक है। तो ये हमारी क्लास थी, मैं, मैंने मेरी पहली क्लास है ये, मैंने मतलब इस सिस्टम के ऊपर, और मैं आगे आगे हम इसको और इम्प्रूव करेंगे और अच्छी बनाएँगे। लंबी क्लासेस ले सकते हैं, सबसे अच्छा फायदा तो इसका देखो यही है कि हम चाहे तो बैठे बैठे इतना जोर नहीं आता है, चार से पाँच घंटे की क्लासेस भी कभी होगी, क्योंकि अब मेरा मेन मकसद है कि आपको जो सिलेबस है दोस्तों उसको खींचना है। कई क्लासेस बीच में रुकी हैं, हेल्थ इश्यूज़ के कारण भी रुकी हैं, तो उसको भी पूरा कराना है। तो अब आगे की जो क्लासेज होंगी उसमें हम कोशिश करेंगे कि आप कंटिन्यूटी मेंटेन रखें और एक लंबी लंबी क्लासेज लेके जो आपका जो सिलेबस है दोस्तों उसको मैं पूरा कराने की कोशिश करूँ। तो तब तक सभी लोग अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। Thank you so much.